예, 여러분 안녕하십니까?
सभी को नमस्ते।
아, 우리 이런 캠프라서 너무너무 놀랍습니다.
हम ये रिट्रीट कर पा रहे हैं, बहुत बड़े आश्चर्य की बात है।
코로나로 전 세계가 어려운 가운데 있는 건 사실이지만
पूरी दुनिया कोरोना के वजह से मुश्किल में है, ये असलियत है।
코로나 때문에 저희들이 영상으로 이렇게 모임을 가지면 더 많은 사람들이 말씀을 접할 수
लेकिन कोरोना के वजह से हम ऑनलाइन ऐसे ये मीटिंग ले पा रहे हैं और ज़्यादा लोग वचन तक पहुँच पा रहे हैं।
누구시든지 간에 이 말씀을 듣는 가운데
आप चाहे जो कोई भी क्यों ना हो, जब आप वचन को सुनोगे,
이 말씀과 하나 연결되면
आपका मन जब वचन के साथ जुड़ता है,
이 마음에 정말 평안도 얻고 힘도 얻게 될 줄 믿습니다.
आप मुश्किलों पर जीत कर आपके मन में ताकत और शांति पाओगे।
요한복음 6장 1절에서 15절 있는 말씀을 읽겠습니다.
आज हम यूहन्ना के छह अध्याय के एक से लेकर पंद्रह वचन तक पढ़ेंगे।
아, 요한복음 6장 1절을 찾으시면 감사하겠습니다.
कृपया करके यूहन्ना के छह अध्याय के एक वचन को खोलिए,
<clears throat> 그럼 제가 읽겠습니다.
मैं उसे पढ़ता हूँ।
그 후에 예수께서 갈릴리 바다 곧 디베랴 바다 건너편으로 가시매
इन बातों के बाद यीशु गलील की झील अर्थात तिबेरियास की झील के पार गया
큰 무리가 따르니 이는 병인들에게 행하시는 표적을 봄이로라.
और एक बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली, क्योंकि जो आश्चर्यकर्म वह बीमारों पर दिखाता था वे उनको देखते थे।
예수께서 산에 오르사 제자들과 함께 거기 앉으시니
तब यीशु पहाड़ पर चढ़कर अपने चेलों के साथ वहाँ बैठ गया।
마침 유대인의 명절 유월절이 가까운지라.
यहूदियों का फसह का पर्व निकट था।
예수께서 눈을 들어 큰 무리가 자기에게로 오는 것을 보시고 빌립에게 이르시되 우리가 어디서 떡을 사서 이 사람들을 먹게 하겠느냐 하시니
जब यीशु ने अपनी आँखें उठाकर एक बड़ी भीड़ को अपने पास आते देखा तो फिलिप्पुस से कहा, हम इनके भोजन के लिए कहाँ से रोटी मोल लाए?
이렇게 말씀하시면 친히 어떻게 하실 것을 아시고 빌립을 시험코자 하심이라.
उसने यह बात उससे परखने के लिए कही, क्योंकि वह आप जानता था कि वह क्या करेगा।
빌립이 대답하되 각 사람은 조금씩 받게 할지라도 200데나리온 떡이 부족하리이다.
फिलिप्पुस ने उसको उत्तर दिया, 200 दिनार की रोटी भी उनके लिए पूरी न होगी कि उनमें से हर एक को थोड़ी-थोड़ी मिल जाए।
제자 중 하나 곧 시몬 베드로 형제 안드레가 예수께 여짜오되
उसके चेलों में से शिमोन पतरस के भाई आंद्रियास ने उससे कहा,
여기 한 아이가 보리떡 다섯 개와 물고기 두 마리를 가졌나이다. 그러나 그것이 많은 사람에게 얼마나 되겠사옵나이까?
यहाँ एक लड़का है जिसके पास जौ की 5 रोटी और 2 मछलियाँ हैं, परंतु इतने लोगों के लिए वे क्या है?
예수께서 가라사대 이 사람들을 앉게 하라 하시는데 그곳에 잔디가 많은지라 사람들이 앉으니 수여가 오천쯤 되더라.
यीशु ने कहा, लोगों को बैठा दो। उस जगह बहुत घास थी। तब लोग जिनमें पुरुषों की संख्या लगभग 5000 की थी बैठ गए।
예수께서 떡을 가지고 축사하신 후에 앉은 자들에게 나눠주시고 고기도 그렇게 저희 원대로 주시다.
तब यीशु ने रोटियाँ ली और धन्यवाद करके बैठने वालों को बांट दी, और वैसे ही मछलियों में से जितनी वे चाहते थे बांट दिया।
Fishes as much 저희가 배부른 후에 예수께 제자들에게 이르시되 남은 조각을 거두고 버린 것이 없게 하라 하심으로
जब वे खाकर तृप्त हो गए तो उसने अपने चेलों से कहा, बचे हुए टुकड़े बटोर लो कि कुछ फेंका न जाए।
이에 거두니 보리떡 다섯 개로 먹고 남은 조각이 열두 바구니에 찼더라.
अतः उन्होंने बटोरा और जौ की पाँच रोटियाँ, रोटियों के टुकड़े से जो खाने वालों में से बचे रहते बारह टोकरियाँ भरी।
그 사람들이 예수의 행하신 이 표적을 보고 말하되 이는 참으로 세상에 오실 그 선지자라 하더라.
तब जो आश्चर्यकर्म उसने कर दिखाया उसे वे लोग देखकर कहने लगे, वह भविष्यवक्ता जो जगत में आने वाला था निश्चय यही है।
예, 거기까지.
हमने चौदह वचन तक पढ़ा, माफ कीजिए।
죄송합니다. 예. 그러므로 예수께 저희가 와서 자기를 억지로 잡아 임금 삼는 줄 아시고 다시 산으로 떠나가시니라.
यीशु ने यह जानकर कि वे मुझे राजा बनाने के लिए पकड़ना चाहते हैं, फिर पहाड़ पर अकेला चला गया।
어, 세상에는 우리가 서로 연결해서 마음과 마음이 연결하는 그게 너무너무 중요합니다.
दुनिया में हम आपस में जो जुड़ते हैं, मन से मन का जुड़ाव बहुत महत्वपूर्ण है।
어떤 앞을 못 보는 장님이 지팡이를 잡고 더듬으면서 길을 걸어갔어요.
मैंने एक पुरानी ऐसी कहानी सुनी थी कि एक अंधा व्यक्ति था जो देख नहीं सकता था और अपनी लाठी को लेकर चलता था,
안 가던 길을 가게 됐는데 잘못해 그 진흙탕이 모인 그 속에 빠져들었어요.
लेकिन एक ऐसे रास्ते पर वो चला गया जहाँ पर आमतौर पर नहीं जाता था और जाकर कीचड़ में गिर गया।
진흙이라서 발에 막 진흙이 붙어가 막 발이 무겁고 막 미끄러지고 그래서 굉장히 고생을 했어요.
तो पूरा कीचड़ था, उसके पैरों में भी कीचड़ चिपक गया, उसे वो फिसल रहा था, बहुत मुश्किल हो गई उसको।
소경이니까 아무리 더듬으면 길을 찾아서 진흙탕에 벗어나, 벗어날 수가 없는 거예요.
तो वो अंधा था जिसे दिखाई नहीं देता था, इसलिए कितना भी उस कीचड़ से बाहर निकलने की कोशिश करे उसे रास्ता ही नहीं मिल रहा था।
아, 내가 앞 못 보는 게 정말 슬프기도 하지만 이런 고생은 처음 했다.
हाँ, सच में मैं अंधा हूँ, ये तो दुख की बात है, लेकिन ऐसी पीड़ा मैं पहली बार सह रहा हूँ।
저녁 때가 다 돼가는데 몸이 너무 피곤했고 벗어날 길이 없는 거예요.
अभी पूरी शाम होने को आई थी और उसका शरीर बहुत थक चुका था, उसे बाहर निकलने का कोई मार्ग नहीं था।
기가 막혀 서 있는데
तो वहाँ पर वो ऐसे ही खड़ा था और उसे किसी आदमी की आवाज सुनाई दी।
사람 소리가 났어요. 아, 이게 사람 소리 들리네.
आ, मुझे किसी आदमी की आवाज सुनाई दे रही है।
영이 소리 질렀어요.
तो वो अंधा चिल्ला पड़ा,
여보시오, 누군지 모르지만은 난 앞을 못 보는 사람이라 이게 길을 잃고 고생을 하고 있어.
आ, मैं नहीं जानता आप कौन है, लेकिन मैं अंधा हूँ और मैं यहाँ से बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ, मेरी मदद कीजिए।
근데 내가 여기서 벗어나고 싶어도 벗어날 수가 없는데 제발 나를 여기 좀 이끌고 바른 길로 갈 수도 이끌어 달.
मैं यहाँ से बाहर निकलना चाहते हुए भी नहीं निकल सकता, इसलिए कृपया मुझे यहाँ से बाहर निकालिए और सही रास्ते पर लगा दीजिए।
그때 그쪽에서 한 말이, 아, 나도 그랬으면 얼마나 좋겠습니까만
तो वो सामने वाले आदमी ने कहा, अगर मैं ऐसा कर सकता तो कितना अच्छा होता,
나는 앉은뱅이가 돼서 걷지를 못해요.
मैं लंगड़ा हूँ, मैं लंगड़ा हूँ, इसलिए मैं चल नहीं सकता, यही मेरे लिए मुश्किल की बात है।
고민이란 말이에요. 소경이 이제 그 이야기가 실망이 팍 되는 거예요.
इस बात को सुनकर वो अंधा बहुत निराश हो गया।
아, 내가 정말 이제 사람 만나 나갈 줄 알았더니,
मुझे लगा अभी मैं किसी आदमी से मिला हूँ, यहाँ से बाहर निकल सकता हूँ,
아, 이거 어떡하지? 너무너무 이제 이러다 해지면 내가 어떻게 돌아가?
तो अभी क्या होगा, अगर सूरज ढल जाएगा तो मैं कैसे वापस लौटूँगा।
소경 마음속에 생각이 딱 떠올랐어요.
तो इस अंधे के मन में एक सोच आई,
당신이 지금 앉은뱅이라고 하셨나요?
आ, क्या आपने कहा कि आप लंगड़े हो?
예, 그래요.
हाँ, मैं लंगड़ा हूँ।
지금 앉은뱅이 걸으면 못 걸어도 눈은 밝게 보지 않겠어?
तो आप लंगड़े हो, आप चल नहीं सकते, लेकिन आपको आँखों से दिखाई देता है ना?
아, 밝지.
हाँ, मेरी आँखें तो खुली है, मुझे दिखाई देती है।
아, 그러면 좋습니다.
आ, तो फिर बहुत अच्छी बात है,
뭐 다리는 튼튼하니까
मेरे पैर तो ताकतवर है,
내가 당신을 업을 테니까 당신이 그 앞을 쳐다보고 눈을 나에게 빌려서 가는 길만 내주면 내가 얼마든지 나갈 수 안 있겠소.
तो मैं आपको मेरे पीठ पर उठाता हूँ, तो मैं, आप मुझे रास्ता दिखाइए, तो आप रास्ता दिखाएँगे तो हम यहाँ से बाहर निकल सकते हैं।
소경된 사람은 앉은뱅이가 자리 걸어가 줄 수 없다고 생각했으니까 이제 포기라고 실망 속에 빠졌는데,
तो ये अंधा ने जैसे सुना कि ये लंगड़ा है और उसे बाहर नहीं ले सकता, तो बहुत निराश हो गया था।
근데 이제 가만히 생각해 보니까 내가 소경이지만 다리가 튼튼하게 저분을 업어가면 되겠다. 그 둘이 연결이 된 거예요.
तो थोड़ा सोचने के बाद उसने सोचा, भले मैं अंधा हूँ, दिखाई नहीं देता, पैर ताकतवर है, मैं उसे उठाकर लेकर जा सकता हूँ। ऐसे दोनों जुड़ गए।
그건 뭐 특별한 게 아닙니다.
आत्मिक जीवन कुछ विशेष नहीं है।
신앙을 잘 모르면은
ज्यादातर लोग जब आत्मिक जीवन को अच्छे से नहीं जानते हैं,
말씀 따라 잘 살아야 하고 행해야 하고 착해야 하고 나쁜 일 하지 말아야 이제 그런 생각 속에 많이
वो क्या सोचते हैं कि मैंने बाइबल के वचन के अनुसार अच्छे से जीना चाहिए, अच्छे काम करने चाहिए, भला जीवन जीना चाहिए, ऐसा सोचते हैं।
진정 신앙이란 그런 게 아닙니다.
लेकिन असलियत में आत्मिक जीवन ऐसा नहीं होता।
하고 마음이 연결되는 거예요.
यीशु के साथ में मन से जुड़ना होता है।
여러분, 우리가 진짜 내 힘으로 도저히 할 수 없는데
तो मैं मेरी ताकत से कुछ और नहीं कर सकता,
예수님하고 내가 마음이 연결되면
लेकिन अगर मेरा मन यीशु मसीह के साथ जुड़ जाता है तो
예수님에 의해서 내가 은혜를 입는 그 사실을 이야기하는 거예요.
यीशु के द्वारा मैं अनुग्रह पाता हूं, यही असलियत है।
그런 이야기를 성경의 이 요한복음 6장은 너무 정확하게 얘기합니다.
इस बात को यूहन्ना का छह अध्याय बहुत ही सटीकता से बताता है।
오늘 읽은 이야기에 보면은 예수님께서 갈릴리 바다 건너 디베랴 바다 건너편으로 가셨습니다.
आज जो हमने बात पढ़ी उसे देखेंगे तो यीशु गलील को पार करते हुए तिबेरियास की झील के पार गया।
많은 사람들이 예수님을 따라서
तो बहुत सारे लोग यीशु के पीछे हो लिए थे।
식사 때가 가까이 된 것 같습니다.
मुझे लगता है उनके भोजन का समय नजदीक आया होगा।
예수님께서 빌립에게 말씀하셨어요.
तब यीशु ने फिलिपुस से कहा,
우리가 어디서 떡을 사 이 사람들 배불리 먹게 하겠느냐?
हम इनके भोजन के लिए कहाँ से रोटी मोल लाए?
아, 빌립이 얼른 계산해보니 200 각 사람 조금씩 받게 할지라도 200데나리온 떡이 부족하리.
तो फिलिपुस ने हिसाब लगाया और कहा, 200 दिनार की रोटी भी उनके लिए पूरी न होगी कि उनमें से हर एक को थोड़ी-थोड़ी मिल जाए।
예, 예수님의 제자 그 베드로 동생 안드레가 있었는데
लेकिन वहाँ पर यीशु का चेला पतरस का छोटा भाई आंद्रियास था।
그가 말하기를 스님 여기 한 아이가 있는데 보리떡 다섯 개와 물고기 두 마리를 가졌나이다.
तो आंद्रियास ने कहा कि यहाँ एक लड़का है जिसके पास जौ की पाँच रोटी और दो मछलियाँ हैं, परंतु इतने लोगों के लिए वे क्या हैं?
한 사람 얼마나 되겠습니까? 자, 이제 여기서 성경은 굉장히 놀라운 사실을 가르쳐주고
तो यहाँ पर बाइबल हमें एक बहुत ही अद्भुत बात सिखा रही है।
만일에 여러분 우리 집에 정말 기계가 있는데 냉장고가 안 돌아간다.
समझो मेरे घर में कोई मशीन है, फ्रि-, फ्रिज है और फ्रिज नहीं चल रहा है, या फिर वॉशिंग मशीन नहीं चल रहा है,
기가 돌아가질 않네. 틀림없이 냉장고가 일을 못한 세탁 일을 못한 전기가 연결 안 됐을 거예요.
तो पक्का फ्रिज और वॉशिंग मशीन नहीं चल रहा है, मतलब बिजली नहीं जुड़ी है।
끊어졌나
तो बिजली कहीं कट तो नहीं गई है क्या?
빠졌나
तो क्या वहाँ से वायर निकल गई है क्या?
그런 부분을 봐서 연결시키면 연결이 되는 거예요.
तो ऐसे देखकर अगर हम उसे जोड़ देते हैं तो वो जुड़ जाता है।
우리가 신앙생활은 신앙은 연결하는 것인데
तो आत्मिक जीवन जो है वो जुड़ना है, बिल्कुल जुड़ना है।
요한복음 이 6장은 그러한 부분을 우리에게 너무 잘 설명해 주는 이야기.
यूहन्ना का छह अध्याय जो है इन बातों के विषय में बहुत अच्छे से समझाता है।
오늘 많은 사람이 교회를 다닙니다.
आज बहुत सारे लोग चर्च में जाते हैं।
제가 이제 교회 다니면서 저도 늘 어릴 때 교회 다니는 죄인이라고 생각.
मैं भी हमेशा बचपन से जब चर्च जाता था मैं अपने आप को पापी मानता था,
왜냐하면 저희들 교회 목사님도 죄인이라고 말,
क्योंकि हमारे चर्च के पास्टर भी कहते थे कि वो पापी है, एल्डर भी कहते थे कि वो पापी है।
장로님도 죄인이라고 말. 교회 성도 다 기도할 때 이 더러운 죄인이 거룩하신 주의 이름으로 기도하면 늘 그렇게.
सारे चर्च के सदस्य प्रार्थना करते समय कहते थे आओ मैं गंदा पापी हूँ, हम पापी है।
19살 때였는데
लेकिन जब मैं उन्नीस साल का था, उन्नीस सौ बासठ साल की बात है ये,
62년도였어요. 군에 가기 위해서 이제 계획을 세웠어요.
तो इसलिए मैंने सेना में जाने के लिए एक योजना बनाई।
어, 제가 거기 이제 그때 학교를 다니는데 돈이 없어 학교를 다닐 수 없으니까
तभी मैं स्कूल जाना चाहता था लेकिन पैसे नहीं थे इसलिए नहीं जा सकता था।
군에 군 기술 하사관에 내가 이-, 입대를 하면
तो मैंने सोचा कि अगर मैं मिलिट्री के वोकेशनल, अ, सर्विस में जाऊंगा तो ये जो, अ, नॉन कमीशन ऑफिसर बनते हैं वो बेस में नहीं रहते।
거주를 하고 이동이 심하지만 하사관들은 어떤 부대 가면 거기서 한 제대할 때까지 이동하는
जो बड़े-बड़े अफसर हैं उनकी बहुत ट्रांसफ़र होती है, लेकिन ये जो नॉन कमीशन ऑफिसर है वो एक ही जगह पर रहते हैं
하사관들이 급료가 상당히 좋았어요.
और उनके जो मिलने वाली तनख्वाह भी बहुत अच्छी थी।
내가 이제 거기서 학교를 다닐 수 있겠구나.
तो मैंने सोचा कि फिर वहाँ पर मैं स्कूल की पढ़ाई कर सकता हूँ।
한 학교를 다니면
अगर रात के स्कूल में मैं जाऊँगा
저 뭐 학교를 졸업하고 나와서 이제 제대해서 직장생활 잘 할 수 있겠다. 그렇게
तो स्कूल पास करके जब मैं सेना से बाहर जाऊँगा अच्छी नौकरी पाऊँगा और अच्छे से जी पाऊँगा।
기술하사관 웬만하면 다 합격을 하는데
तो आमतौर पर ऐसे वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए सभी लोग पास हो जाते हैं,
앞니가 조금 깨어졌는데 그것 때문에 불합격을.
लेकिन मेरे सामने का दांत थोड़ा टूटा हुआ था, इसकी वजह से मुझे डिस्क्वालीफाई किया गया।
저는 뭘 해도 되는 게 아무
तभी मैं हर एक चीज करता था, लेकिन कुछ सही रीति से होता ही नहीं था।
지금 생각해 보면 하나님께서 나를 모든 인생에 실패하게 해서 하나님 앞에 와서 하나님 은혜 입도록 그렇게 하려고 하신 거예요.
लेकिन अभी जब मैं सोचता हूँ कि परमेश्वर ने मुझे सारी बातों में नाकामयाब करके परमेश्वर के सामने लाने के लिए ऐसा किया, मैं जो कुछ करता था ना कुछ भी सही नहीं होता था।
뭐 해도 되는 게 없었어요. 근데도 그렇게 안 될 수.
मैं सोचा इतना भी कैसे मेरे साथ बुरा हो सकता है।
내가 기술하는 시험에 떨어지고 진짜 난 병신이구나.
तो वो वोकेशनल ट्रेनिंग के एग्जाम में फेल होकर मैंने सोचा मैं तो सच में अपाहिज इंसान जैसा हूँ।
길이 너무너무 막막했어.
आगे के जीवन मेरे लिए बहुत ही अंधकार भरा था।
저는 이제 그때부터 성경을 읽고
तो तब से मैंने बाइबल पढ़ना शुरू किया।
저는 교회를 다니 늘 죄인이라고 그랬는데
चर्च में जाते हुए हमेशा मैं अपने आप को पापी समझता था।
성경을 읽고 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 죄 때문에 늘 죄 용서 달라고 기도하고 했는데
तो बाइबल को लगातार पढ़ते पढ़ते मैं पापों की क्षमा माँगता था और अपने आप को पापी कहता था।
성경 말씀을 읽어보니까 성경에는 내 죄가 사해졌다고 되어 있는
लेकिन एक दिन जब मैंने बाइबल में वचन पढ़ा, बाइबल में लिखा है कि मेरे पाप क्षमा किए गए हैं।
3장에 보면은
विशेष करके रोमियो के तीन अध्याय में देखेंगे तो
23절에 모든 사람이 죄를 범하여서 하나님의 영광에 이르지 못하더니
तेईस वचन में ऐसा लिखा है कि सबने पाप किया और सब परमेश्वर की महिमा से रहित है।
죄를 범했어요.
हाँ, सबने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है।
영광 이르지 못하지요. 죄를 범했어요.
मैंने भी पाप किया है, हाँ मैं पापी हूँ।
그래서 죄인이에요. 근데 이 참 신기한 24절 그 다음 장에 절에 보면은
लेकिन बहुत अद्भुत बात क्या है कि अगला वचन चौबीस वचन में
뭐라고 돼? 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아
क्या लिखा है कि परंतु उसके अनुग्रह से, उस छुटकारे के द्वारा
하나님께서 우리 십자가에 못 박이 우리 죄에서 건져 주었기 때문에
यीशु मसीह क्रूस पर मरा और उसने हमें हमारे पापों से छुटकारा दिया। इसलिए
하나님의 은혜로 값없이
जो मसीह यीशु में है सेंत मेंत
하심을 얻은 자 되었다.
धर्मी ठहराए जाते हैं।
야, 이거 굉장한 말씀이에요.
आह, ये बहुत ही महान वचन है।
하나님이 예수님이 우리 죄를 대신해 십자가에 못 박이셔 우리를 구속했기 때문에 내 죄가 다 사해졌기 때문에
यीशु मसीह हमारे जगह पर हमारे पापों के लिए मरा और हमें पापों से छुटकारा दिया,
뭐 일한 것이 대가가 없이 하나님 우리 보고 의롭다고 하셨.
इसलिए हमारे बिना किसी कामों से सेंत मेंत परमेश्वर हमें धर्मी ठहराता है।
하나님께 의롭다 하시면 얻은 자가 됐다는 거죠.
हम परमेश्वर के द्वारा धर्मी ठहराए गए हैं।
그러면 하나님이 의롭다면 의로운 거 아니야?
अगर परमेश्वर हमें धर्मी कहता है तो क्या हम धर्मी नहीं हैं?
하나님 내 죄가 씻어졌, 씻어진 거 아니야?
तो परमेश्वर कहता है मेरे पापों को उसने धोया तो धोए नहीं है वो।
그것을 제가 깨닫게 됐어요.
तो इस बात को मैं जान सका,
하나님이 의롭다는데 뭐 의로운 거지.
परमेश्वर धर्मी कह रहा है तो फिर मैं धर्मी हूँ।
참 놀라운 것은 굉장히 많은 사람하고 성경 이야기를 하는데
लेकिन बहुत आश्चर्य बात क्या है कि मैं बहुत सारे लोगों के साथ बाइबल की बातें करता था,
23절은 알아요.
उनको रोमियो का तीन अध्याय तेईस वचन पता है,
모든 사람이 죄를 범해서 하나님의 영광에 이르지 못하더니.
इसलिए कि सबने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है।
그러니까 죄인이 당연하지. 23절에 보면은
तो तेईस वचन को पढ़ेंगे तो स्वाभाविक है कि हम पापी हैं,
24절에 보면 전혀 다른 거예요.
लेकिन चौबीस वचन को पढ़ेंगे तो बहुत ही अलग है वो।
또 안에는 예수 그리스도 예수는 구속 우리를 죄에서 건져내셨기 때문에
उस छुटकारे के द्वारा जो मसीह यीशु में है, मसीह यीशु ने हमें पापों से छुड़ाया।
그런 말은 뭐 체포해가지고 구속한다 그런 이야기가 아니고
तो यहाँ पर छुटकारा मतलब कुछ तो दिया गया है, ऐसे पकड़ा गया ऐसा नहीं है।
주셨다는 얘기거든.
मतलब हमारे जगह पर उमर कर उसने हमें बचाया है।
다 속한 구원했기 때문에
यीशु ने हमारे सारे पापों को धोकर हमें उद्धार दिया।
또 한 일이 없어도
मैंने भले कुछ भी ना किया हो,
하나님이 의롭다고 하셨다.
लेकिन परमेश्वर ने मुझे धर्मी कहा।
재판장 하나님이 의롭다면 의로운 거다.
परमेश्वर न्यायाधीश अगर वो धर्मी कहता है तो मैं धर्मी हूँ।
너무 신기한 것이 굉장히 많은 예수 믿는 사람 만나봤는데
बहुत अद्भुत बात क्या है, मैं बहुत सारे यीशु पर विश्वास करने वाले लोगों से मिला हूँ।
안타까운 로마 3장 23절은 아는데 24절은 본 사람이 대부분.
दुख की बात यह है कि बहुत सारे लोग तेईस अध्याय, तेईस वचन तो जानते, चौबीस वचन नहीं जानते।
우리 죄가 사해진 걸 많은 사람이 증거를 했어요.
इस वचन के द्वारा मैंने बहुत सारे लोगों को गवाही दी कि हमारे पाप धोए गए हैं।
문제가 뭐냐면은 우리 집에 전기는 뭐 1년 12달 늘 들어와 있어요.
तो समस्या क्या है हमें, हमारे घर में बिजली ना पूरा साल भर आते रहती है,
제가 머리를 말리려고 헤어 드라이를 쓸 때 콘센트에 전기 꼽아야 하지.
लेकिन बालों को सुखाने के लिए जब हेयर ड्रायर इस्तेमाल करते हैं उसे वो प्ल-, वायर को कॉन्सेप्ट में लगाना पड़ता है।
온전기가 와 있어도
भले कितनी भी अच्छी बिजली हमारे घर तक क्यों ना पहुँची हो,
연결 안 되면 그 콘, 저 뭐야 드라이기가 일을 하지 않아요.
अगर ऐसे वायर नहीं जोड़ेंगे तो वो ड्रायर काम नहीं करता।
그렇고 전도 그렇고 그것이 안 되면 아, 이 고장이 났나 전기가 어디 연결 안 됐나 연결 확인해요.
एसी भी ऐसा ही है, टीवी भी ऐसा ही है।
전기만 연결돼 바로 되는 거예요.
तो अगर कुछ नहीं चल रहा है तो जांचना है ना बिजली से जुड़ा हुआ है क्या, फिर तुरंत जोड़ने पर वो काम करता है।
이야기하면은 전기가 있고 완벽하게 전기가 와 있고
आसानी से बताऊं तो बिजली आई है, परिपूर्ण है,
좋은 그 정말 텔레비전이 있는데
और मेरे पास में बहुत ही अच्छा टीवी है,
근데 그 연결이 안 되면은 텔레비전 아무 쓸모가 없는.
लेकिन वो अगर आपस में जुड़े नहीं है तो टीवी का कोई फायदा नहीं है।
예수님께서는 우리 죄를 정확하게 십자가에 못 박혀 죽으실 때
यीशु मसीह जब हमारे पापों के लिए क्रूस पर मारा गया, उसने हमारे सारे पापों को धो दिया,
전부 다 사해 놨는데 마음이 내 죄를 사했다는 그 연결이 안 돼. 난 죄인이라고 하니까
लेकिन हमारे मन में मेरे पाप धोए गए इस बात से जुड़ते नहीं है, तब हम अपने आप को पापी कहते हैं।
멸망을 당하고 저주를 받아야 하는 거예요.
इसलिए हमें नाश होकर श्रापित ही होना पड़ेगा।
그러니까 이제 그 소경이 진흙탕 속에 있었는데
तो वो अंधा व्यक्ति ऐसे कीचड़ में गिरा हुआ था।
아, 누가 날 좀 건져줬으면 좋겠는데
आ, अगर कोई मुझे यहाँ से बचाए, बाहर निकाले तो अच्छा होगा।
났어요.
तो किसी आदमी की आवाज सुनाई दी, हाँ हेलो, हाँ हाँ, वहाँ पर कौन है?
보세요. 네, 거기 누구세요? 내가 아까부터 여기 앞을 못 봐 길을 벗어나지 못하는데
मैं अंधा हूँ, मैं इस रास्ते से अभी बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ,
제발 나를 좀 여기 벗어나도록 도와주었으면 고맙겠어.
मुझे यहाँ से बाहर निकलने में आप मदद करोगे तो बहुत अच्छा होगा।
그래서 하나님, 아, 말은 참 좋은데
तो उसने कहा कि नहीं, आप बहुत अच्छा कह तो रहे हो, लेकिन
앉은뱅이라서 걷질 못, 여기서 벗어나질 못하고 고생하고 있어.
मैं भी लंगड़ा हूँ, मैं भी चल नहीं सकता, इसलिए यहाँ से बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ, तकलीफ में हूँ।
소경은 아, 실망을 했어.
ये अंधा बहुत निराश हो जाता है।
내가 여기서 벗어나게 되는가 보다 했는데
उसे जब आदमी की आवाज सुनाई दी तो उसे लगा कि अभी मैं यहाँ से बाहर निकल सकता हूँ,
어떻게 나를 이끌고 나갈 수가 있어.
लेकिन कैसे ये लंगड़ा मुझे यहाँ से बाहर निकाल सकता है।
다시 생각을 했는데 옳지.
लेकिन फिर से उसने एक बार सोचा,
당신은 앉은뱅이지만 앞은 볼 수 있지 않소?
हाँ सही है, तुम लंगड़े हो, मतलब आगे दिखाई तो देता है ना तुम्हें, हाँ दिखाई तो देता है,
비어 보지. 걷질 못하면 무슨 소용이 있어?
लेकिन मैं चल नहीं सकता तो क्या फायदा है उसका।
아니요. 나는 다리가 튼튼해요. 소경이지만.
नहीं, भले मैं अंधा हूं लेकिन मेरे पैर ताकतवर है, मैं तुम्हें उठाकर लेके जाऊंगा तो उतना काफी नहीं होगा क्या?
갖고 가면 되지 않겠소? 대신 당신 눈을 빌려주세요.
लेकिन मैं इसके बदले में आपकी आंखें मुझे उधार दीजिए।
가는 쪽 나를 이끌어주면 내가 당신 업고 갈 때 머리에다 손을 이렇게 이렇게 돌려주면 안 되겠소?
जब मैं आपको मेरे कंधे पर उठाऊंगा, आप आपके हाथों से मुझे बताइए कहाँ किस दिशा में जाना है।
옛날에 제가 좀 생각해 보니까 아 그러면 얼마든지 거의 벗어날 수가 있네.
शुरुआत में उसने सोचा कि ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन थोड़ा सोचने के बाद में हाँ यहाँ से मैं बाहर निकल सकता हूँ।
우리는 죄를 지은 죄인들이었어.
हाँ हमने पाप किया हुआ था, हम पापी थे, ऐसा कोई नहीं है जिसने पाप नहीं किया।
그래서 아무도 없어. 근데 그 죄를 위하여
लेकिन उस पाप के लिए
십자가에 못 박혀 죽으실 때
यीशु मसीह जब क्रूस पर मारा गया,
이미 죄를 지어 죽은 게 게 아니고
यीशु मसीह ने पाप किया तो उसके लिए यीशु नहीं मरा,
죄를 지시고 대신 죽으셨기 때문에
हमारे पापों को उसने उठाया और हमारे जगह पर वो मरा।
십자가에 못 박혀 죽으신 그 죽음 우리 죄가 해결돼 그렇게 마음이 연결되면
यीशु मसीह के क्रूस पर के मृत्यु से मेरे पाप सुलझाए गए, ऐसे अगर मन जुड़ता है तो, तो आप पापी नहीं हो।
이 아닌 거예요. 지었지만 값을 받은 거예요.
भले आपने पाप किया, लेकिन पाप की कीमत पूरी चुका दी गई है।
다. 저는 저희 아버지 친구가 학교 가는 길 옆에 문방구를 해요.
मेरे पिताजी के एक दोस्त है, मतलब मैं जहां पर स्कूल में जाता था उसी के सामने एक दुकान चलाते थे,
제 사득에 돈 주세요.
उनके स्टेशनरी की दुकान थी। पिताजी मुझे किताबें खरीदनी, आप मुझे पैसे दीजिए।
없다.
मेरे पिताजी ने कहा नहीं पैसे नहीं है मेरे पास में।
아, 아버지 나 노트가 공책 없어 안 돼요.
आ, पिताजी मेरे पास में कॉपी, कॉपी नहीं है लिखने के लिए, मेरे पास क्या करूं? हाँ क्या बात है,
그러다가 네가 가서 그 문방구에 가서 내가 며칠 후에 갚는다 그러고 노트 하나 가져가.
ठीक है तुम एक काम करो, स्टेशनरी की दुकान में जाओ, उनको बताओ कि मेरे पिताजी कुछ दिनों के बाद में पैसे देंगे और वहाँ से एक किताब लेकर जाओ।
우리 아버지도 알고 저를 알아요. 문방구 주인이.
वो जो दुकानदार है मुझे भी पहचानते, मेरे प-, पिताजी को पहचानते हैं। हाँ अंकल नमस्ते। हाँ हाँ हाँ,
저 뭐야 제가 노트가 필요한데 아버지가 며칠 후에 갚아주신다고 가져가래요.
मुझे एक नोटबुक की ज़रूरत है, लेकिन मेरे पिताजी ने कहा कुछ दिनों के बाद पैसे देंगे और यहाँ से ले लो बोला।
하나 가져가라. 어느 그거 살래?
ठीक है ठीक है, लेकर जाओ, कौन सी कित-, नोटबुक चाहिए?
주세요.
हाँ ये दीजिए, और ये 300 वॉन की है।
300원이다. 아버지한테 얘기할게.
और ठीक है ठीक है, पिताजी को बताता हूँ मैं।
이제 그렇게 이제 연결시키면 내가 돈이 없지만 아버지가 나중에 돈 내줄 것 하고 내가 그 노트를 사가지고 가.
इस प्रकार से जोड़ने के बाद में भले मेरे पास पैसे नहीं, लेकिन पिताजी बाद में पैसे भरेंगे, ऐसे जोड़कर मैं कि नोटबुक ले सकता हूँ।
뭐 미리 우리가 태어나기 전에 우리 죄를 미리 우리 나서 늙어 죽여 죄 값을 다 벌고 십자가에 못 박혔는데
हमारे जन्मने से पहले यीशु मसीह हमारे म-, जन्म से लेकर मृत्यु तक के पापों के लिए क्रूस पर मरा।
내 죄를 죽으신 걸 안단 말이야.
बहुत सारे लोग जानते हैं कि यीशु मेरे पापों के लिए मरा।
예수님 내 죄를 위해 죽으셨다면
यीशु अगर मेरे पापों के लिए मरा है तो, तो मेरे सारे पापों की दंड उसने चुकाया है, तो ये पक्का है कि मेरे पाप धोए गए हैं।
다 벌 받았기 게 확실하네. 그렇게 생각이 들어가는 정상인 거예요.
ऐसे सोचना यही सामान्य बात है ना।
그러니까 여기 이제 로마 3장 23절이 우리는 죄인이었는데
यहाँ पर रोमियो के तीन अध्याय तेईस वचन में हम पापी थे।
이제 23절 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님 영광 이르지 못하더니
तेईस वचन में लिखा है कि सबने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है।
3절에는 죄가 있고 죄가 있는데 예수님은 없는 24절에 보면
तेईस वचन में मैं हूँ और पाप है, लेकिन यीशु नहीं है। चौबीस वचन में अगर देखते हैं तो यीशु है वहाँ पर।
예수님이 계세요. 우리를 구속하셨어요.
यीशु ने हमें छुटकारा दिया है।
체포하고 결박한 그걸 구속이 아니고
तो मतलब बस बंद करना ऐसा नहीं है, बल्कि हमारे पापों को धोकर उसने हमें बचाया, छुड़ाया है, वो छुटकारा है।
구원해 주었단 말. 은혜로 값없이 의롭다 하심 얻은 자 됐다.
तो परमेश्वर के अनुग्रह से उस छुटकारे के द्वारा हम सेंत में धर्मी ठहराए गए हैं।
예수님 내 죄를 십자가에 못 박혀 죽으셨는데
अगर यीशु मसीह मेरे पापों के लिए क्रूस पर मारा है और फिर भी मैं पापी कहता हूँ तो अपने आप को,
죄인이라고 예수님의 십자가하고 내가 연결이 안 된 것입니다.
तो फिर मैं यीशु के क्रूस से जुड़ा नहीं हूँ।
저, 저 뭐야 텔레비전을 봐야 하는데 아, 오늘 텔레비전에 박옥수 목사 설교 나오는
तो मुझे टीवी देखना है। आ, आज टीवी पर पास्टर पार्क का सरमन आ रहा है,
하는데 왜 안 텔레비전 안 돼?
मुझे देखना है, लेकिन टीवी क्यों नहीं चल रहा है?
안 되나 하니까 이게 왜 안 되지?
आ, ये क्यों नहीं चल रहा है, क्यों काम नहीं कर रहा है?
빠졌나?
आ, बिजली निकल गई है क्या?
졌는데
आ, मैंने तो बिजली, बिजली का वायर तो जोड़ा है, स्विच ऑन नहीं है।
예. 돼 있노?
आ, रिमोट किधर है?
되는 거예요.
उसे बस ऑन करना है ना।
자, 예수님께서 우리 죄를 십자가에 못 박혀 죽으셨기
यीशु मसीह हमारे पापों के लिए क्रूस पर मरा।
때문에 못 박혀 죽으시고 죄인이다.
यीशु मसीह क्रूस पर मरा और मैं पापी हूँ।
그 말은 텔레비전이 있는데 콘센트 연결 안 시킨 것과 같은 거예요.
इसका मतलब क्या है? टीवी है लेकिन प्लग में वायर नहीं जोड़ने के समान हो जाता है।
위해 죽었기 때문에
यीशु मसीह मेरे पापों के लिए मरा है।
내 죄하고 연결을 시키면
उसकी मृत्यु और मेरे पापों को अगर मैं जोड़ता हूँ,
텔레비전이 안, 안 되는데 콘센트 꽂고 스위치를 올리면 금방 텔레비전 일을 한다.
समझो टीवी काम नहीं कर रहा, लेकिन उसे वायर को प्लग में जोड़कर आप स्विच ऑन करोगे तो टीवी काम करेगा।
성경은 이제 그런 부분을 연결시키는 것하고 안 시킨 그 관계를 설명하기 위하여
तो बाइबल में यह समझाने के लिए जोड़ना और नहीं जोड़ना, इसका रिश्ता क्या है?
장이 기록된 거.
ये समझाने के लिए यूहन्ना का छह अध्याय लिखा गया है।
자, 이제 이것은 여기 요한복음 6장은 예수님께서 우리 죄를 사는 그 이야기가 아니고
तो यूहन्ना के छह अध्याय में मतलब यीशु मसीह ने हमारे पापों को धोया, ये कहानी नहीं लिखी है।
천명에 대한 많은 청중들이 왔는데
तो पाँच हजार ऐसे बहुत सारे लोग यीशु के पीछे थे।
먹이길 원하셨어요.
यीशु चाहता था कि उन लोगों को वो खिलाए, वो दूर से आए हुए थे, उनको भूखा भेज नहीं सकते थे, उन्हें खिलाकर भेजना चाहता था।
했는데 보낼 수가 없어 음식을 먹이. 예수님이 여-, 열두 제자가 있는데
ये तो यीशु के बारह चेले हैं,
중에 이제 빌립이란 제자는
उसमें से फिलिपुस नाम का जो चेला है उसमें थोड़ा समस्या है।
있어요. 굉장히 똑똑하고 잘나고 계산도 빠르고 똑똑한데
वो बहुत ही होशियार है, बहुत तेजी से हिसाब लगाता है, बहुत होशियार है, लेकिन ऐसे जोड़ नहीं पा रहे अपने आप को।
를 시키질 못하는 거예요. 그러니까 이제 우리가 5천 명을 먹여야 하는데
अभी पाँच हजार लोगों को खिलाना है,
뭐 200데나리온 떡이 부족하리다 빌립이 말했어.
तो फिलिपुस ने कहा कि दो सौ दिनार की रोटी, अ, भी कम हो जाएगी।
데나리온 있다고 하지만 5천 명 먹을 음식을 사봐, 사올 수 있어요? 없어요?
तो समझो दो सौ दिनार है भी, लेकिन पाँच हजार लोगों को खिलाने का खाना खरीद सकते हैं?
아마 여러분들이 서울 시내 한가운데서라도
तो भले आप सोल के शहर के बीच में भी हो,
천 명을 먹을 음식을 구해오라 그러면 시-, 돈은 있어 쉽지 않을 거예요.
तो पाँच हजार लोगों के लिए खाना लाना पैसे होते हुए भी आपके लिए आसान नहीं होगा।
그 당시에 어디 가서 5천 명을 먹을 양식?
इज़राइल देश में उस समय में कहाँ पर जाकर वो पाँच हजार लोगों के लिए खाना ढूंढ सकता है?
예수님이 빌립에게 말씀하셨어요.
यीशु ने फिलिपुस से कहा,
우리가 어디서 떡을 사 이 많은 사람을 먹게 하겠느냐?
हम इनके भोजन के लिए कहाँ से रोटी मोल लाए?
빌립이 어디서 떡 사서 이 많은 먹게 하겠냐 그랬는데
तो फिलिपुस को पूछा गया कि कहाँ से इनके लिए रोटी लाएँगे?
얘기합니까?
तो इसका मतलब क्या है?
각 사람 조금밖에 200 되는 떡이 부족하리다.
वो कहता है कि अगर दो सौ दिनार की रोटी भी सबको थोड़ी-थोड़ी दे तो भी कम होगा।
그래서 200된 돈을 사도 모자랄 그 계산했지 먹이는 방법은 아니라는 거죠.
तो उसने हिसाब लगाया कि ये दो सौ दिनार लगेंगे, लेकिन उस वो खिलाने का तरीका वो नहीं है।
뭐라고 하냐면 여기 한 아이가 보리떡 다섯 개 물고기 두 마리가 있습니다.
आंद्रियास ने क्या किया? यहाँ एक लड़का है जिसके पास जौ की पाँच रोटी और दो मछलियाँ हैं,
많은 사람 어, 얼마나 되겠습니까?
परंतु इतने लोगों के लिए वे क्या है?
근데 그 이야기 왜 예수님께 하십니까?
तो आंद्रियास ये बात यीशु को क्यों बोल रहा है?
예수님은 다 물고기 두 마리라도
यीशु जो है वो इसके लिए पाँच रोटी और दो मछलियाँ भी, उससे के द्वारा पाँच हजार लोगों को खिलाने की ताकत है यीशु में।
능력이 있는 빌립을 시험코자 했다는 거예요.
यीशु फिलिपुस को परखना चाहता था।
시험을 하고자 했냐면 진짜 내가 너와 같이 능력에 가는 많이 봤잖아.
क्या परखना चाहता था? अब मैं, तुमने बहुत देखा है मैंने कितना सामर्थ्यशाली काम किया है, सही है ना?
예수님께서 정말 그 물, 저 뭐야, 물로 포도주 만든 것도 봤고
उसने देखा कैसे यीशु ने पानी से दाखरस बनाया
병을 고치고 이런 걸 많이 봐.
और बीमारों को चंगा करते हुए बहुत देखा है उसने।
그러면 이제 빌립은 그 예수님을 보는 거죠.
और फिलिपुस यीशु को देखता है।
예수님께서 갈릴리 가나 혼인잔, 아, 죄송합니다. 그 베다니에 갔는데,
यीशु जब बेथनी में गया
베다니에 가면 이제 그 뭡니까? 저 죽었죠. 나사로가 죽었죠.
तो बेथनी में लाजर मर चुका था ना, माफ कीजिए, लाजर मर गया था ना।
나사로가 죽었어요. 그럼 여러분, 예수님은 나사로를 능히 고칠 수 있는 능력을 가졌어요.
यीशु के पास में लाजर को ठीक करने की ताकत और सामर्थ्य है,
그 마리아와 마르다 마음에는
लेकिन मरियम और मार्था के मन में
예수님이 병든 나사로를 고칠 것은 믿었어요.
उन्होंने विश्वास किया कि बीमार लाजर को यीशु चंगा कर सकता है,
죽은 오빠를 살릴 줄은.
लेकिन हमारे मरे हुए भाई को वो जिला नहीं सकता।
그래서 이제 나, 그 마리아와 마르다가 굉장히 마음에 슬퍼하고 섭섭해했어요.
तो इसलिए मरियम और मार्था उनके मन में बहुत ही उदास और निराश थे।
예수님이 오시면, 오셨으면
अगर यीशु आता यहाँ पर तो
안 죽을 수 있는데, 고칠 수 있는데
हमारा भाई नहीं मरता, यीशु उसे चंगा कर सकता था।
죽고 난 뒤 예수님이 왜 왔느냐?
लेकिन अभी हमारे भाई के मरने के बाद में यीशु क्यों आया है?
예수님의 능력의 한계를 만들었어요.
उन्होंने यीशु के सामर्थ्य को एक सीमा बनाकर रख दिया था।
병든 사람 고쳐도 죽은 사람 고치지 못한
यीशु बीमारों को चंगा कर सकता है, लेकिन मरे हुए को कैसे जिंदा करेगा?
그들의 머리와 생각이 그러니까
तो उनके दिमाग में ऐसी सोच है, लेकिन असलियत में यीशु वो बीमारों को भी चंगा कर सकता है और मरे हुए को भी जिला सकता है।
예수님은 병든 사람도 고칠 수 있지만 죽은 사람도 살릴 수. 그런데 이제 이 마리아와 마르다는 예수님 병든 사람 고치면 죽은 못 고칠 줄 아니까
लेकिन मरियम और मार्था क्या सोचते हैं, यीशु बीमारों को चंगा कर सकता है, मरे हुए को नहीं जिला सकता।
섭섭한 거예요.
तो इसलिए यीशु को बहुत बुरा, बुरा लग रहा है, उनको यीशु के प्रति बुरा लग रहा है।
또 죽은 뒤에 왔느냐?
जिंदा था भाई तभी नहीं आया, अभी मरने के बाद क्यों आए हो?
그런 일들을 많이 겪었죠.
ऐसी बहुत सारी बातों का मैंने अनुभव किया है।
자, 여러분 이런 얘기 많이 했습니다만
मैंने ये बात कई बार बताई है।
전화가 왔어요.
मैं एक बार घर पर था और मुझे फोन आया, अफ्रीका के लाइबेरिया से फोन आया।
라이베리아 전화. 아, 그 이제 라이베리아 있는 그 우리 아이와이프 지부장이.
लाइबेरिया के हमारे आईवाईएफ के ब्रांच मैनेजर ने फोन किया।
그래서 목사님, 제 아내가요, 제 아내가요.
वो कहने लगे, पास्टर छह योहान जो है ना उसे।
아이 막 엉 울면서 전화.
तो वो रोते रोते ऐसे फोन पे बात कर रहे थे।
이 사람아 왜 그래? 좀 차분히 이야기해봐. 제 요한이 어떻게 된 거야?
मैंने कहा, क्या हुआ, थोड़ा शांति से बताओ, क्या हुआ छह योहान को?
예, 너무 차분히 이야기했어요. 제 요한이가요.
और मैं शांति से बताता हूँ, छह योहान जो है ना उसे।
좀 진정해. 왜 그래?
मैं थोड़ा शांत हो जाऊँ, क्या हुआ, कुछ हो गया है क्या?
무슨 일이 있어? 최요한이가 전갈에 쏘였어요.
छह योहान को बिच्छू ने डंक मारी है।
그래서 이제 아침에 자고 일어났어요.
तो सुबह जब वो उठा था,
야, 어젯밤에 잔 누가 내 발을 바늘로 팍 찌른 거야.
आ, कल रात को नींद में मुझे लगा किसी ने मेरे पैर में सुई चुभाई हो।
틀림없이 전갈일 거야.
भाई वो पक्का बिच्छू होगा।
야, 웃기지 마.
ए मजाक मत कर, मैं मच्छरदानी के अंदर सो रहा था।
모기장 안에 잤는데 이 형제가 모기장 안에 자면서 발을 모기장 밖으로 내놔.
तो ये भाई जैसे मच्छरदानी में सो रहा था, उसका पैर उसमें से बाहर निकल आया था
전갈이 그 발을 쏘았어.
और बिच्छू ने आकर उसके पैर में डंक मार दी थी।
아, 그래서 이제 뭐 그 형 그 정, 전갈일 거야.
भाई वो पक्का बिच्छू होगा।
야 웃기지 마. 전갈 우리 방에 어디 있어?
हे मजाक मत कर, हमारे कमरे में कहाँ से बिच्छू आया?
That's what they said.
ऐसा उसने कहा।
저녁 때쯤 됐는데 속이 안 좋다.
शाम के समय में
아 내가 화장실 가야겠다.
उसके पेट में थोड़ा सा दर्द होने लगा, तो मैं टॉयलेट में जाऊंगा।
근데 가까이 가서 난 한 가서 푹 쓰러졌어.
तो जब वो टॉयलेट जा रहा था, वहां नज़दीक पहुंचते ही वो नीचे गिर गया।
그래 뒤에 다른 사람들이 그 화장실 간다고 가더니 그 앞에 쓰러지게 막 뛰어가 봤어.
पीछे दूसरे लोग भी थे, उन्होंने देखा कि ये गिर गया तो वो दौड़ते उसके पास आए,
벌써 소변 대변 다 배설하고
लेकिन उसके, उसने पेशाब और संडास भी वहां पर कर दी
맥이 안 뛰고 막 죽어가는 거야.
और उसकी नस नहीं लग रही थी, वो मर रहा था।
아 요한아 정신 차려.
हे योहान, होश में आ जा योहान।
막 딱 일대 가슴에 막 가슴을 때렸어.
उसको चेहरे पर मार रहे थे, छाती पर मार रहे थे
얼른 이제 수돗물에 씻어가지고
और तुरंत ही उसे पानी से साफ किया और अस्पताल में ले गए।
병원에 데려갔는데 의사가 말하기를
डॉक्टर ने कहा
안 됩니다.
कुछ नहीं हो सकता, इसे बिच्छू ने डंक मार दी है।
전갈에 쏘였습니다. 전갈에 쏘 금방 데려와도 살까 말까.
बिच्छू के डंक के बाद में तुरंत आएंगे तो भी जिंदा रहना मुश्किल होता है, लेकिन अभी क्यों इसे लाए हो?
이제 데려왔느냐? 이미 온몸에 독이
पहले ही पूरे शरीर भर में जहर फैल चुका है, अभी ये मर जाएगा, इसे लेकर जाइए।
퍼졌습니다. 데려가세요. 아, 좀 도와주세요.
नहीं, थोड़ी मदद कीजिए।
안 돼요.
नहीं, कुछ नहीं हो सकता।
났어요.
ऐसे वो लेकर गए वहां से। फिर दूसरे अस्पताल में गए, वहां पर भी ऐसे कहा।
병원 똑같이 얘기. 사정사정.
बहुत विनती की उन्होंने
<clears throat> 그러니까 이제 침대에 눕혀놓고 링거 주사를 놓고 있는데 숨이 멎었어요.
और फिर बिस्तर पर लटाकर उसे सलाइन लगाए हुए थे, उसकी सांस रुक गई।
너무 난감해서.
तो उनको पता नहीं था क्या करें।
그 의사들이 심폐소생술 하는데
तब डॉक्टर लोगों ने उसे सीपीआर दिया,
해서
ऐसे छाती पर दबा दबा कर।
두 시간 뒤에 다시 이제 맥이 뛰기 시작.
दो घंटे के बाद में फिर से उसकी नसें लगने लग गई।
그때 혈압이 30이었고
तभी उसका जो ब्लड प्रेशर था तीस था
체온이 17도 거의 시체나 다름.
और उसका शरीर का तापमान सत्रह डिग्री था, मतलब बिल्कुल एक मृतदेह के समान था।
의사는
डॉक्टर ने कहा कि ये दो घंटा इसे जीना भी मुश्किल होगा, अभी मर जाएगा।
두 시간 가기 어렵다고.
Sure, the doctor said.
어제 지부장 저한테 전화했어요.
तो इसलिए ब्रांच मैनेजर ने मुझे फोन किया,
목사님 최요한이가요 전갈소에 죽어가고 있어요.
पास्टर छे योहान को बिच्छू ने डंक मारी, वो मर रहा है।
서울에서 라이베리아까지 빨리 가야 18시간 비행기로 가는데
सोल से लाइबेरिया तक जल्द से जल्द अठारह घंटे लगते हैं हवाई जहाज से।
18 hours to get there.
이야기를 했어요.
मैंने उनसे कहा,
내가 이제 생각을 하기를 의사를 보내줄 수도 없고
मैंने सोचा कि मैं डॉक्टर नहीं भेज सकता, दो घंटे के बाद वो मरेगा ऐसा कह रहे हैं, दवाई भी भेज नहीं सकता।
두 시간 후에 죽는다는데 약을 보내줄 수도 없고 그래서 물었어요.
तो मैंने पूछा, क्या मैं योहान से बात कर सकता हूँ?
내가 요한이하고 통화할 수 있어? 아, 예, 목사님.
हाँ हाँ पास्टर।
야, 요한아, 박 목사.
योहान, योहान ये ले पास्टर पार्क बात करना चाहते हैं।
요한아, 너 내 목소리 들려?
योहान, तुम्हें मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है?
예,
हाँ पास्टर।
넌 아프리카산 전갈에 쏘였.
अफ्रीका के बिच्छू ने तुम्हें डंक मारी है, तुम अभी मर रहे हो।
지금 죽어가고 있다. 나 요한아 내 이야기 잘 들어.
लेकिन योहान मेरी बात को ध्यान से सुनो।
난 이 요한이를 예수님과 연결해야 돼요.
मैंने इस योहान को यीशु से जोड़ना है ना,
예수님은 능히 요한이를 살릴 수가 있어.
क्योंकि यीशु योहान को जि-, जिला सकता है, बचा सकता है।
근데 그날 진짜 아침에 내가 성경을 읽어 이사야서를 읽었어.
उस दिन सुबह जैसे मैं बाइबल पढ़ रहा था, मैंने यशायाह की पुस्तक को पढ़ा।
요한에게 이야기했어.
मैंने योहान से कहा, मेरी बात को ध्यान से सुनो,
내 말 잘 들어. 네가 전갈의 독을 이기려면 힘이 필요해.
बिच्छू के जहर पर जीतने के लिए तुम्हें ताकत की जरूरत है।
난 오늘 아침에 성경을 읽었다.
आज सुबह मैंने बाइबल पढ़ा,
이사야 40장 31절을 읽었어.
यशायाह के चालीस अध्याय के इकतीस वचन को पढ़ा।
뭐라고 기록됐냐면 오직 여호와를 앙망하는 자는 새 힘을 얻으리니라.
वहां पर क्या लिखा हुआ है? परंतु जो यहोवा की बाट जोते हैं वे नया बल प्राप्त करते जाएँगे।
어떻게 되냐면 독수리의 날개치며 올라감 같을 것이.
क्या होता है यहाँ पर? वे उकाबों के समान उड़ेंगे,
<clears throat> 다른 박질하여도 곤비치 않고 걸어가도 피곤치 않아요.
वे दौड़ेंगे और श्रमित ना होंगे, चलेंगे और थकित ना होंगे।
하나님이 새 힘을 주시면
परमेश्वर जब नया बल देगा,
내가 이야기를 했어요.
तब मैंने कहा,
이런 성경을 마라톤 선수가 알면 <laughs> 얼마나 좋을까?
अगर ये वचन अगर एक मैराथन में दौड़ने वाला खिलाड़ी जाने तो कितना अच्छा होगा ना।
다른 박질해도 곤비치 않고 걸어가도 피곤치 않아요.
वे दौड़ेंगे और श्रमित ना होंगे, चलेंगे और थकित ना होंगे।
이건 하나님의 말씀이에요.
ये परमेश्वर का वचन है।
요한아, 성경 말씀 66권은
योहान, बाइबल के छियासठ पुस्तकों में जो वचन है
사람이 기록을 했어.
इसे मनुष्य ने लिखा है, लेकिन परमेश्वर से सुने वचन को लिखा है।
하나님께 들은 말씀을 기록은 사람이 이건 하나님의 말씀.
लिखने वाला तो मनुष्य है, लेकिन ये परमेश्वर का वचन है।
요한아, 하나님은 절대로 거짓말.
योहान, परमेश्वर बिल्कुल झूठ नहीं बोल सकता।
만일에 하나님 단 한 번의 거짓말 하셨다면 누가 하나님을 믿겠?
अगर परमेश्वर ने एक बार भी झूठ बोला हो तो कौन परमेश्वर पर विश्वास करेगा?
단 한 번도 거짓말 하신 적이 없어.
परमेश्वर ने एक बार भी झूठ नहीं बोला है।
이게 뭐라고 하냐면은
बाइबल में क्या लिखा है?
독수리의 날개치며 올라감 같은 독수 날개 확 날개 올라왔다 얼마나 힘있게 올라가.
वे उकाब के समान उड़ेंगे, मतलब उकाब जैसे ऊपर उड़ता है उतना कितने ताकत से उड़ेंगे।
곤비치 않고 걸어가도 피곤치 아니야.
वे दौड़ेंगे और श्रमित ना होंगे, चलेंगे और थकित ना होंगे।
요한아, 네가 전갈의 독을 이기려면
योहान, अगर तुझे बिच्छू के जहर पर जीतना है, तुझे ताकत की जरूरत है, तुझे ताकत की जरूरत है।
힘이 필요해. 힘이 필요해. 하나님은 절대로 거짓말하지 않으셔.
परमेश्वर बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलता।
이 성경 말씀은 하나님의 말.
ये बाइबल का वचन परमेश्वर का वचन है।
요한아, 네가 내 말을 들어봐.
योहान मेरी बात को ध्यान से सुनो।
성경은 뭐라고 말씀하시냐면
बाइबल में क्या लिखा गया है?
여호와를 앙망하는 새 힘을 얻는다고 분명히 이야기를 했어요.
जो यहोवा की बाट जोते हैं वे नया बल प्राप्त करेंगे, ऐसा पक्का लिखा है।
지금부터 하나님을 바라봐.
अभी से परमेश्वर की बाट जो, परमेश्वर के लिए इंतजार करो।
하나님을 기다려. 널 도와줄 걸 믿어봐.
तुम विश्वास करो कि परमेश्वर हमेशा तुम्हारी मदद करेगा।
절대 거짓말하지 않아.
परमेश्वर बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलता।
틀림없이 하나님 새 힘을 주.
तुम्हारे लिए पक्का परमेश्वर नया बल देगा।
얼마든지 전갈 독을 이길 수.
तो बिच्छू के जहर पर तुम पर्याप्त रूप से जीत सकते हो।
넌 절대 안 죽어.
योहान तो बिल्कुल नहीं मरोगे।
제가 한 15분 가까이 국제전화로 전화를 했어요.
लगभग पंद्रह मिनट इंटरनेशनल कॉल से मैंने उनसे बात की।
당신은 막 국제전화가 너무 비싸가지고
तभी इंटरनेशनल कॉल बहुत महँगा था, ज़्यादा लंबा समय बात भी नहीं कर सकता था।
이게 이야기할 수 없어. 이야기를 했습니다.
तो मैंने उससे बताया, योहान समझ पा रहे हो,
요한은 이해가 가. 성경은 하나님의 말씀입니다.
बाइबल परमेश्वर का वचन है,
근데 우리가 이제 이 성경 말씀을 몰라서
लेकिन हमें बाइबल का वचन नहीं पता है।
이 성경만 그렇지.
बस ये वचन ही ऐसा है।
제가, 제가 위장이 아플 때
जब मेरा पेट भी दर्द में था,
말씀 믿어 그냥 딱 24시간 안에 위장이 깨끗이 나.
वचन पर विश्वास करने के बाद चौबीस घंटे के अंदर मेरा पेट पूरा ठीक हो गया।
아주 심했는데.
बहुत ही गंभीर हालत में था मैं।
또 위장병 때문에 음식을 제대로 못 먹어 체중이 십 킬로나 줄었는데
तीन महीने में पेट की बीमारी के कारण खा नहीं सका था, दस किलो वजन कम हो गया था।
내가 그 심장이 안 좋을 때 99년도에는 정말 죽을 뻔.
उन्नीस सौ निन्यानवे में जब मेरे दिल को दिल ठीक नहीं था तभी मैं लगभग मरने तक पहुँच गया था।
이걸 예수님과 연결을 시켜.
मेरे दिल की बीमारी को मैंने यीशु मसीह के साथ जोड़ दिया।
요한이가 전갈에서 죽어가고 있는
अभी योहान बिच्छू के जहर के कारण मर रहा है,
하나님 마음이 하나님을 앙망하며
लेकिन अगर यो, योहान के मन में वो यहोवा की बाट जोता है,
하나님을 바라면
परमेश्वर का इंतजार करके परमेश्वर को देखता रहता है, तो, तो पक्का परमेश्वर उसे नया बल देगा।
하나님의 새 힘을 준다. 요한은 이건 절대로 성경 말씀은 거짓말 아니에요.
बाइबल का वचन बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलता।
하나님이 한 번이라도 거짓말한다면 누가 하나님 믿었겠?
अगर परमेश्वर एक बार भी झूठ बोलेगा तो कौन उस पर विश्वास करेगा?
절대 거짓말하지 않아.
परमेश्वर बिल्कुल झूठ नहीं बोलता।
하나님을 바라봐.
तुम परमेश्वर की बाट जो, परमेश्वर का इंतजार करो, परमेश्वर को पुकारो, पक्का वो तुम्हें नया बल देगा और तब तुम उस बिच्छू के जहर पर जीत सकते हो।
기다려봐. 정말 구해봐. 힘을 주실 거야. 독을 이길 수. 의사는 두 시간 안에 죽는다 그래.
डॉक्टर ने कहा था कि ये दो घंटे के अंदर मर जाएगा।
요한이가 마지막 죽어가면서
योहान जैसे आखिर में मर रहा था, उसने क्या सोचा?
말했냐면 달라스 공항에서 아프리카 라이베리아로 떠날 때에
डैलस एयरपोर्ट पर से जब वो लाइबेरिया अफ्रीका में जा रहा था,
그때 아버지 공항에 와서 이제 마지막 요한 잘 가면 그렇게 해줬어요.
तभी उसके पिताजी एयरपोर्ट पर आए थे और आखिर अलविदा कहने के लिए उसे गले लगा लिया था।
그게 생각이 났어요.
ये उसे याद आया,
죽기 전에 아버지한테 한번 꼭 안기고 죽고 싶다.
हाँ मरने से पहले मेरे पिताजी को गले लगाकर मरना चाहता हूँ।
그게 가능해요.
तो लेकिन वो कैसे संभव है?
저하고 통화가 됐어요.
तो तभी मेरे साथ उसने फ़ोन पर बात की, योहान मेरी बात को ध्यान से सुनो, ये मेरी बात नहीं है, हाँ ये परमेश्वर का वचन है।
이야기 들어. 내 말이 아니야. 하나님의 말씀. 절대로 거짓말하지.
परमेश्वर बिल्कुल झूठ नहीं बोलता।
네가 여호와를 앙망하며
अगर तू यहोवा की बाट जोएगा तुझे वो नया बल देगा।
힘을 주시고. 다시 말하면 텔레비전이 있는데 안 와요.
फिर से मैं कहता हूं तो टीवी जैसे है,
안, 안 나와요. 화면.
टीवी चल नहीं रहा है,
전기요 먼저 연결시켜 봐요.
लेकिन पहले उसे बिजली से जोड़कर देखना है ना।
시키고 스위치를 넣었을 때 보면 고장 난 거예요.
अगर जोड़ने के बाद में स्विच ऑन जब हम करते हैं तभी भी अगर नहीं चल रहा है तभी वो टीवी खराब हो चुका है।
고장이 안 난 텔레비전은 다시 전기를 연결시키고
लेकिन जो खराब नहीं हुआ टीवी है उसे पक्का बिजली से जोड़ने के बाद उसे अगर स्विच ऑन करते हैं तो स्क्रीन पर उसका चित्र आना ही है।
면 그게 마련이에요. 그 텔레비전 고장 안 나면 그 나오듯이
जैसे टीवी खराब नहीं है तो वो दिखाई देगा।
살아있고 아니면 살아있기 때문에
वैसे ही परमेश्वर जीवित है, यीशु जीवित है।
믿고 그다음에 절대로 예수님 거짓말 안 해요.
वादे पर विश्वास करने के बाद बिल्कुल भी यीशु झूठ नहीं बोलता है।
저는 요한에게 15분 동안 설명을 했어요.
मैंने योहान को पंद्रह मिनट के लिए बात समझाई।
요한 너 지금 하나님 앙망해?
योहान तो हमें परमेश्वर की बात जो,
목사님.
हाँ पास्टर, हाँ मैं फोन रख रहा हूँ, जल्दी उठना।
그래. 전화 끊는다. 빨리 일어나라. 그랬어요.
मैंने कहा ऐसा है, तो फोन रख दिया मैंने।
전화를 끊었어요. 미국의 달라스에 전화했어요.
अमेरिका में डैलस में मैंने फ़ोन किया।
달라스 교회 우리 목사님이 계세요.
डैलस के में चर्च में हमारे पास्टर थे।
요한이가 지금 아프리카 라이베리아 전갈수에 다 죽어가고 있어요.
जोहान अफ्रीका के लाइबेरिया में बिच्छू के जहर के कारण मर रहा है।
달라스 교회 형제자매 좀 기도 좀 해줘.
डैलस चर्च के भाई बहनों को इकट्ठा करके प्रार्थना कीजिए, मैं भी प्रार्थना करता हूँ।
나도 기도하겠다. 그리고 요한이 부모에게도 이 사실 소식이
और योहान के माँ बाप को भी ये बात बताइए और उनको प्रार्थना करने लगाइए।
그래서 저 기도하도록 하라고. 그리고 이제 전화를 끊었어요.
और फिर मैंने फ़ोन रख दिया।
요한이 그때부터 마음에 믿음이 왔어요.
तब से लेकर योहान के मन में विश्वास आया,
여호와를 앙망하는 새 힘을 얻는다.
यहोवा की बाट जोने वाले नया बल पाएँगे।
요한이 여호와를 앙망하는 마음, 하나님
योहान ने परमेश्वर की बाट जोई, परमेश्वर मैं आपका इंतजार करता हूँ, आप मुझे नया बल दीजिए।
바라봅니다. 새 힘을 주십시오. 그러다 코 잠이 들었어요.
और फिर ऐसे वो सो गया,
코를 턱 뜨는 거라서
खर्राटे मारते हुए सो रहा था।
밤이 다 가고 새벽이 됐는데
रात बीत गई, फिर भोर हुआ, भोर आई।
실 지키는 간호사가 꾸벅꾸벅 졸다가 새벽에 눈이 떴어요.
वहाँ पर एक नर्स थी जो थोड़ी नींद में थी, लेकिन जब वो सुबह जाग गई,
그 환자 어제 그 청년 지금 죽었을
आ वो कल का वो लड़का वो तो आज मर गया होगा, जल्दी उसके मृतदेह को मुझे अच्छे से ठिकाने लगाना पड़ेगा।
시체를 처리하러 가야
तो वो आई।
놀라운 것은 혈압이 올라가고 있었어요.
अद्भुत बात क्या है, उसका ब्लड प्रेशर बढ़ रहा था।
깜짝 놀래.
वो आश्चर्यचकित हो गई।
막 방에 다녀 의사 막 문을 두드렸어.
क-, कमरे में जाकर वो डॉक्टर के कमरे को खटखटाने लगे।
좀 열어보세요.
डॉक्टर, डॉक्टर दरवाजा खोलिए, चमत्कार हो गया है।
일어났어. 무슨 일?
क्या हुआ, क्या हुआ, जल्दी आइए।
나와보세요. 요한이 봤어요.
और उन्होंने योहान को देखा।
깜짝 놀랐어요.
डॉक्टर आश्चर्यचकित हो गए।
무슨 일을 한 거야?
नर्स, आपने क्या किया, कैसे ऐसा हुआ?
인가? 아무것도 안 했어.
नहीं सर, मैंने कुछ नहीं किया।
그 이튿날 아침에 요한이가 아, 잘 잤다, 잠이 깼.
अगले दिन सुबह वो उठा, हाँ बहुत अच्छे से नींद लगी।
괜찮아?
हाँ भाई तुम ठीक हो?
괜찮아.
हाँ मैं तो ठीक हूँ।
어제 형 막 오줌 싸고 똥 싸고 그랬어.
भाई कल तुमने पेशाब भी किया, संडास भी किया, ऐसे ही। हाँ ऐसा हुआ?
의사가 왔어요.
तो डॉक्टर वहां पर आए।
아, 이거 일지에다 뭘 써야 하는데.
हाँ उन्हें कुछ तो लिखना था पेपर पर,
아무것도 안 해서 이게 기 뭐라 쓸 게 없다고.
तो उनको लिखने के लिए कुछ नहीं था क्योंकि उन्होंने तो कुछ किया ही नहीं था।
내가 말했어.
तो योहान ने कहा
하나님이 하셨다고 써.
परमेश्वर ने ये किया है, ऐसा लिखिए पा-, डॉक्टर।
그래 썼는지 모르겠어.
तो पता नहीं डॉक्टर ने ऐसा लिखा कि नहीं।
아직 발은 다 썩었어요.
और उसके बाद में उसका पैर पूरा सड़ चुका था।
제 처음 발 모양 저랬고요.
ये पहले पैर उसका ऐसा था, उसके बाद में ऐसे सड़ चुका था उसका पैर,
그다음 저렇게 썩었어요. 근데 지금 그게 다 나았어요.
लेकिन पूरा वो ठीक हो चुका है।
하나님이 일을 해요.
परमेश्वर ने काम किया।
자, 그리고 진짜 예쁜 아가씨하고 만나 결혼했고,
और फिर एक सुंदर लड़की से शादी उसकी हुई।
내 아이의 아빠가
तीन बच्चों का पिता बना है वो।
애들이 너무너무 예뻐요.
उसके बच्चे बहुत ही प्यारे हैं।
정말 감사해요.
मैं बहुत धन्यवादित हूँ।
생각하면 감사해요.
जब मैं सोचता हूँ मैं बहुत धन्यवादित हूँ।
중요한 것은 이제 시-, 마음의 세계는 마음으로 내가 아, 저 아가씨 예쁘다.
महत्वपूर्ण बात क्या है? मन की दुनिया जो है,
나 총각인데 결혼해야지.
मन में मैं सोचता हूँ हाँ ये लड़की सुंदर है, मैं उससे शादी करूंगा, अच्छा होगा।
마음으로 그 아가씨하고 나 연결을 하는 거예요.
तो मन से उस लड़की के साथ में मैं जुड़ रहा हूँ।
아까 그 여러분 우동집, 아, 우동집 맛있는데 그 우동 먹으러 가야지.
आ, यहाँ के नूडल्स बहुत अच्छे हैं, ये मैं खाने के लिए जाना चाहिए।
그러니까 이제 그런 생각이 이제 연결이 되는 거예요.
तो वो सोचने से हमारा मन वहां जुड़ता है।
텔레비전이 전기와 연결시키듯이
टीवी, टीवी से जैसे अगर बिजली जुड़ती है, वैसे यीशु मसीह क्रूस पर हमारे लिए मरा, और फिर भी आप पापी हो तो
십자가에 못 박혀 죽으셨고 여러분이 죄인이라면 내 죄를 죽은 그 십자가 연결을 안 해서 그래요.
मेरे पापों के लिए मरे हुए उस क्रूस से आप जुड़े नहीं हो, इसलिए
예수님 내 죄를 위해 죽으셨지.
आ, यीशु मेरे पापों के लिए मरा है, बाइबल में ऐसा लिखा है।
그렇게 기록됐네. 내 죄를 위해 죽으셨다.
यीशु मसीह मेरे पापों के लिए मरा है तो, तो मेरे पाप धोए गए, यही सही है।
내 죄가 사해진 게 맞아. 이거는 예수님 십자가하고 내 죄하고 연결시킨 거예요.
तो ये यीशु मसीह के क्रूस और मेरे पापों को जोड़ना है।
믿는 그래 믿으면 죄가 사해진 거예요.
इस, इस प्रकार से विश्वास करने पर पाप क्षमा होते हैं।
죄인이라는 것은 예를 죄인이라
लेकिन मैं पापी हूं ये कहना, मैं पापी हूं, मैंने पाप किया है, मैं पापी हूं,
죄인인데 내 죄를 십자가에 못 박혀 죽어 주님 피가 있는데
लेकिन मेरे पापों के लिए क्रूस पर मारकर ये प्रभु ने लहू बहाया है, उसके साथ में अगर मैं जुड़ता हूं तो,
연결을 시키면 죽은 내 죄가 사해진 건데
तो मेरे पाप सब धोए गए हैं।
안 시켜서 안 돼요.
लेकिन हमने बस जोड़ा नहीं है उसके साथ। हाँ,
제가 한 번은 자동차 또 위반했다고 한번 걸렸어요. 죄송합니다.
एक बार मैं मतलब स्पीड लिमिट क्रॉस करने के कारण मुझे गाड़ी चलाते हुए पकड़ा गया था,
이제 가서 제가 벌금을 냈어요.
तो जाकर मैंने वहाँ पर जुर्माना भर दिया।
벌금 한 1년쯤 지난 뒤에
और उसके एक साल के बाद में
경찰관이 저한테 연락이 왔어요.
पुलिस वालों से मुझे फ़ोन आया, आपने जुर्माना क्यों नहीं भरा?
왜 벌금 안 냈냐고. 아, 내가 냈는데 안 냈다고 돼 있다.
और मैंने जुर्माना भर दिया है। नहीं, यहाँ पर दिखाता है कि आपने नहीं भरा।
내가 좀 속이 상해 화가 났어.
तो मुझे बहुत बुरा लगा और गुस्सा भी आया।
분명히 내가 집에서 벌금 낸 영수증을 찾을 수 있을 것 같은데
मुझे लगा पक्का मैं घर पर मैं रिसीट ढूंढ पाऊँगा कि मैंने जुर्माना भरा है।
찾아보고 내 돈 받은 사람 그 사람 내가 진짜 나쁜 사람이라고.
तो ढूँढने के बाद मैं वो सोचूँगा हाँ सच में जिसने मुझसे पैसे लिए बहुत बुरा इंसान है।
그래 제가 온 집을 사흘 동안 뒤졌는데
तो तीन दिन के लिए मैंने पूरा घर ढूंढ के निकाला,
벌금 낸 영수증이 없는 거예요.
लेकिन वो जुर्माना भरने का रिसीट ही नहीं था।
그래서 이제 막 실망을 하고
तो इसलिए बहुत निराश होते हुए जाकर फिर से मैंने जुर्माना भर दिया।
다시 벌금을 냈어요. 다음부터는 다시는 영수증 그래 안 두고 딱딱 지켜놨어요.
आ, उसके बाद से ना रिसीट में हमेशा सही रीति से रखता हूँ।
사람들이 그럴 수 있어요.
लोग ऐस, लोगों से ऐसा हो सकता है ना,
내 벌금을 낸 영수증이 없으면
अगर मेरा जुर्माना भरने की रिसीट नहीं है,
다시 내라 해도 할 말이 없는 딱 있어요.
जब वो कहते, जब वो कहते कि फिर से भर दो तो कुछ नहीं कह सकते ना, कुछ तो सबूत होना चाहिए।
내 죄를 산 증거는
तो मेरे पापों के क्षमा होने का सबूत क्या है?
못 박혀 준 그 십자가예요.
यीशु मसीह क्रूस पर मारा गया, वो क्रूस मेरा सबूत है।
십자가 다 달아놓고 하지요.
क्रू-, चर्च में हर जगह पर क्रॉस लगाया होता है ना, क्यों क्रूस लगाते हैं चर्च में?
왜 달아놓습니까? 저지른 모든 죄도 예수님이 십자가에 못 박혀 죽었
मेरे सारे पापों के लिए यीशु मसीह उस क्रूस पर मरा है और उसके द्वारा मेरे पाप धोए गए हैं।
나의 증거예요. 내가 그 예수님의 십자가 내 죄를 위해 죽었는데
तो यीशु मसीह में उस क्रूस पर मेरे पापों के लिए मरा, लेकिन फिर भी अगर मैं पापी हूँ तो,
여전히 죄인이라 내 죄를 죽은 거나 안 죽은 거나 마찬가지다.
तो मेरे पापों के लिए मरा हो या नहीं मरा हो एक समान हो गया ना फिर।
로마 3장 24절에
लेकिन एक समान नहीं है। रोमियो के तीन अध्याय के तेईस वचन में,
또 예수께서 우리 죄를 위하여 대신 나를 건져내시고 속했음으로 말미암아
चौबीस वचन में यीशु मसीह के द्वारा छु-, छुटकारे के द्वारा हमारे पाप धोए गए, इसलिए हमने कुछ भी काम नहीं किया।
죄가 사해졌기 때문에 아무 일도 안 했는데 이 의롭다고 하셨다는 겁니다.
सेंत मेंत परमेश्वर ने हमें धर्मी ठहराया है।
그렇기 때문에 여러분 죄를 기억하면 죄를 지은 기억이 나지만
तो इसलिए जब आप पाप को याद करते हो, आपको पाप करने की याद तो आती है,
값을 치른 죄예요.
लेकिन यह पाप ऐसा है जिसकी कीमत चुका दी गई है। कहां पर?
십자가에서 여러분의 죄하고 십자가 피하고 연결을 시키며
क्रूस पर। तो आपके पाप और यीशु के क्रूस के लहू को अगर आप जोड़ते हो तो यीशु का मृत्यु व्यर्थ नहीं है।
예수님 헛죽은 게 아니기 때문에
हाँ, तो इसलिए आपके पाप धोए गए, ये सही है।
한 게 맞아요. 사탄은 자꾸 너가 또 죄를 지었잖아, 어쩌다가 자꾸 우리를 죄인인 것처럼 만
लेकिन शैतान लगातार बोलता तूने पाप किया ना, तूने ऐसा किया ना वैसा, हमें लगातार पापी बनाता है।
하나님의 말씀이 뭐라냐?
तो परमेश्वर का वचन क्या कहता है?
예수 하나님 구속으로 말미암아
यीशु मसीह के उस छुटकारे के द्वारा
아, 하심을 얻었느니라.
हम सेंत मेंत धर्मी ठहराए जाते हैं।
날 보고 너 의롭다고 했어.
परमेश्वर ने मुझसे कहा कि तू धर्मी है, भले तुमने पाप किया लेकिन यीशु ने उस पाप को धोया है, इसलिए तुम धर्मी हो।
지었지만 사했기 때문에 의로워. 그래서 내 마음에 연결이 되면
ये बात जब मेरे मन में जुड़ती है, मैं धर्मी हूँ, ऐसा कह सकते हैं।
의로워 그렇게 말할 수. 제가 어느 나라에 가서 제 말씀을 전하는데
एक देश में जाकर मैं वचन प्रचार कर रहा था, वहाँ पर बहुत सारे पास्टर लोग इकट्ठा थे।
목회자들이 많이 모였어. 의롭다 그랬어.
मैंने कहा मैं धर्मी हूँ, तो सब लोग आश्चर्यचकित हुए।
참 다 깜짝 질문했습니다. 질문.
हम सवाल पूछना चाहते हैं, सवाल पूछना चाहते हैं। मैंने कहा ठीक है पूछिए।
목사 죄 안 지었습니까?
पास्टर क्या आपने पाप नहीं किया?
도둑질 안 했습니까?
आपने चोरी नहीं की?
거짓말 안 했.
आपने झूठ नहीं बोला?
막 그 질문했어.
ऐसे बहुत सवाल पूछे।
내가 이야기했어.
मैंने उनसे कहा
나 거짓말 헤아릴 수 없이 많이.
मैंने इतना ज्यादा झूठ बोला जिसको गिन भी नहीं सकता।
도둑질 진짜 많이.
मैंने बहुत चोरी भी की,
남의 집에 가서 사과 따먹고 친구들 모여가지고
दूसरों के घर में जाकर सेब चुराया, दोस्तों के साथ सब किया, दूसरे के फलों को चुराया, ऐसे बहुत किए काम।
너무 많이 있다. 그러면 죄인이지 어떻게 의인입니까?
तो फिर आप पापी हो, कैसे धर्मी हो?
그래.
हाँ सही है, मैं पापी हूं, ये बात तो सही है,
맞습니다. 내가 죄인 맞았는데 문제는 하나님이 나를 의롭다 했어.
लेकिन समस्या है कि परमेश्वर ने मुझे धर्मी ठहराया।
깜짝 놀.
वो लोग आश्चर्यचकित हो गए, क्या आप ये नहीं जानते?
그거 모르십니까? 로마서 3장 24절, 3, 24절.
रोमियो के तीन अध्याय का चौबीस वचन,
그 다음에 <clears throat> 로마 3장, 5, 4장
रोमियो का चार अध्याय का पच्चीस वचन,
25절. 또 <clears throat> 예수는 우리의 범죄함을 내어줌이 되고 우리를 의롭다 하심을 위해 다시 살아났다.
वह हमारे अपराधों के लिए पकड़वाया गया और हमारे धर्मी ठहराने के लिए जिलाया भी गया।
예수님이 우리를 의롭다고 하시기 위해 살아났다.
यीशु हमारे धर्मी ठहरने के लिए जिलाया गया है।
자국 봐라.
तो वो कहता है देखो मेरे हाथ में कील के निशान, ये तेरे पापों के लिए मैं मरा हूं, ये भाले के निशान देख, तेरे पापों के लिए मैंने ये दंड दिया है, ये देखो ये कांटे के निशान, ये तेरे पापों का दंड है और उसके द्वारा तो धर्मी बन चुका है।
때문에 죽은 거야. 이 창자국 봐라. 이제 내가 벌 받은 자. 자국 봐라. 받은 거야. 이루어졌어. 우리는 신앙생활 때 그거하고 연결해.
हम आत्मीय जीवन जीते समय हमने इससे जुड़ना जरूरी है।
자, 다시 내려가서 빌립에 대한 이야기를 하면 빌립은 예수와 같이 있으면서 능력을 많이 받는데
तो फिर से एक बार वापस आते हैं, हम फिलिपुस के बारे में बात करते हैं। फिलिपुस यीशु के साथ होते हुए भी यीशु मसीह के सामर्थ्य को बहुत उसने देखा,
예수님이 5천 명을 먹는 거 예수님과 연결 안 하고
लेकिन वो पांच हजार लोगों को खिलाने वाले यीशु से अपने आप को नहीं जोड़कर
생각으로 하니까 200데나리 떡이 부족하리.
अपनी सोच से वो जब जोड़ता है तो दो सौ दिनार की रोटी भी कम है।
근데 안드레는 그게 달라요.
लेकिन आंद्रियास में ये बात अलग थी।
나이가 있어서 다섯 개 물고기 두 마리 가지고
वहां पर एक लड़का है, उसके पास पांच जौ की रोटी और दो मछलियां हैं, परंतु इतने लोगों के लिए वे क्या है?
2만 원 얼마나 되겠습니까? 이렇게 말해요.
वो ऐसा क्यों कह रहा है?
이거 가지고 5천 명 먹이도 능력이 있는 걸 안드레 믿어.
क्योंकि आंद्रेस ने विश्वास किया यीशु के पास सामर्थ्य है, इतने से वो पाँच हजार लोगों को खिलाकर वो बाकी बच सकता है। लेकिन फिलिपुस ने ऐसा नहीं किया।
병자 고치셨네.
और यीशु ने तो बीमारों को चंगा किया और उसने पानी से दाखरस बनाया।
포도주 만드셨네.
और ऐसा किया, अच्छा किया।
현재 닥치는 5천 명 그 문제 앞에서 빌립은 예수님 그 연결을 시키지
लेकिन अभी जो पाँच हजार लोगों को खिलाने की समस्या, उसमें फिलिपुस अपने आप को यीशु से नहीं जोड़ रहा।
안드레는 아니에요.
आंद्रेस ऐसा नहीं है।
야, 너 그거 예수님 갖다 주면 좋겠는데?
आ, ये देखो लड़के, तुम इसे यीशु को दे दो। हाँ ठीक है, दे दीजिए आप।
고맙다.
तो ठीक है, धन्यवाद, थोड़ा रुको, मैं तुम्हें रोटी लाऊँगा।
그 떡을
और वो यीशु के पास रोटी लाता है।
하나의 호리뜨하고 물고기 두 마리.
ये एक लड़का है जिसके पास जो के पाँच रोटी और दो मछलियाँ हैं, परंतु इतने लोगों के लिए वे क्या है?
모든 사람이 얼마나 되겠습니까?
क्यों?
주님 당신을 이거 가지고 5천 명 모여 남는다.
प्रभु आप इसके द्वारा पाँच हजार लोगों को खिलाकर बचे रहेंगे, ऐसा पक्का विश्वास था उसके पास।
믿음이 없어요.
फिलिपुस के पास वो विश्वास नहीं था।
그게 믿음인 거예요.
ये विश्वास है।
예수님을 믿는 사람은 예수의 능력도 믿어야 하고 말씀도 믿어 예수 십자가의 피도 믿어
यीशु पर विश्वास करने वाला व्यक्ति, वो यीशु के सामर्थ्य पर भी विश्वास करने है, यीशु के वचन पर भी विश्वास करना है, और यीशु के क्रूस के लहू पर भी विश्वास करता है।
때
यीशु ने जब क्रूस पर लहू बहाया, मेरे पाप धोए गए, ये पक्का है।
사실 확실해요. 나하고 연결시키지 않으면
लेकिन अगर उसे अपने आप से हम नहीं जोड़ते,
피를 십자가에 못 박혀 죽었는데도
भले यीशु मसीह क्रूस पर लहू बहाकर हमारे लिए मरा, लेकिन मैं पापी हूँ ऐसा कहेंगे, क्योंकि जोड़ा नहीं है हमने।
죄인인 거예요. 연결 안 시켰기 때문에. 아십니까?
क्या आप समझ पा रहे हैं?
그 벌금을 냈는데 벌금을 낸 그 증거가 있어야 그 사람 입증해 줄 수 있는
मैंने जुर्माना भरा है, लेकिन जुर्माना भरने का सबूत होना चाहिए तभी वो मानेंगे।
을 잊어버렸기 때문에 다시 내가 그 뭡니까?
लेकिन मैंने रिसीट ही खो दी,
세금을 다시 내야
इसलिए फिर से वो जुर्माना मुझे भरना पड़ा।
맞, 맞습니다.
सही है ना?
만일에 여러분 예수님이 여러분의 십자가에 못 박혀 죽
अगर यीशु मसीह आपके लिए क्रूस पर मरा है, वो आपके पापों के लिए मरा,
여러분의 죄를 위해 죽었어요. 성경이 증거예요.
बाइबल उसका सबूत है।
예수는 우리의 범죄함을 위해 내어짐이 되고
यीशु मसीह हमारे अपराधों के लिए पकड़वाया गया और हमें धर्मी ठहराने के लिए जिलाया भी गया।
힘을 위해 다시 살아나. 그래서 예수님 우리를 의롭다고 하셨어요.
यीशु मसीह ने हमें धर्मी ठहराया है।
똑똑한 척하지 마세요.
आप होशियार ऐसा दिखाओ मत कीजिए, आप बेहतर मत मानिए खुद को।
하나님이 의롭다면 거예요.
अगर परमेश्वर धर्मी कहता है तो आप धर्मी हो।
의롭다 그랬는데 이란 건 반역하는 거예요.
परमेश्वर ने धर्मी कहा, लेकिन आप पापी कहते हो तो परमेश्वर के, के खिलाफ बलवा कर रहे हैं, शापित होंगे, आप नाश हो जाओगे।
을 받아요. 뭐예요?
हाँ, ऐसा है।
예수 피가 내 죄 사했는데 내 죄 사한 줄 모르고 그러면 하나님을 반역하는 거예요.
यीशु के लहू ने मेरे पापों को धोया, मेरे पापों को धोए गए जान नहीं जानकर। अगर मैं अपने आप को पापी मानता हूँ तो परमेश्वर के खिलाफ बलवा करना है, क्रूस को तुच्छ मानना है, क्रूस को पैरों तले रौंदना है, इसका अपमान करना है।
멸시하는 거예요. 짓밟는 거예요.
नहीं, यीशु मसीह क्रूस पर मरा है,
못 박여 죽어 명백하게 사했습니다.
पक्का मेरे पाप पूरी रीति से धोए गए हैं।
하나님은 의롭다고 하셨고 예수님도 의롭다고 어떤 죄를 지었
इसलिए परमेश्वर ने हमें धर्मी कहा, यीशु ने भी हमें धर्मी कहा। तो चाहे आपने कोई भी पाप क्यों ना किए हो, अगर यीशु आपको धर्मी कहता है तो आप धर्मी हो, अगर वो आपको पवित्र कहता है तो आप पवित्र हो।
의롭다면 의로운 하다면 거룩함. 어떻습니까?
क्या लगता है आपको?
아직 죄인입니까?
अभी भी आप पापी हो
그 예수님하고 상관이 없어요.
तो फिर यीशु के साथ आपका कुछ लेना देना नहीं है।
어떤 죄인이었지?
कौन सा पापी भी क्यों ना, अगर वो क्रूस से जुड़ता है वो पापी, तो उसके पाप खत्म हो जाते हैं।
십자가와 연결시키면
क्यों?
십자가 여러분의 죄 벌 다 벌받.
क्योंकि क्रूस पर आपके पापों का सारा दंड चुकाया गया है।
제 예수님 요한복음 6장에서 그걸 가르쳐요.
यीशु यूहन्ना के छह अध्याय में ये सिखा रहा है हमें, फिलिपुस उसे पांच हजार लोगों को खिलाना है, उसके पास खुद का तरीका नहीं है, इसलिए
<clears throat> 빌립은 5천 명 먹게 하는데 방법이 없으니까 이론만 알아요. 200데나리 떡이 부족하리이다.
उसे बस ये सिद्धांत पता है कि दो सौ दिनार की रोटी कम होगी।
안드레는 안 그랬어.
लेकिन आंद्रियास ऐसा नहीं था।
이 보리떡 다섯 개 물고기 두 마리지만
ये पांच जौ की रोटी और दो मछलियां हैं, लेकिन
이 많은 사람에게 얼마나 되겠어?
इतने लोगों के लिए वे क्या है?
보리떡 다섯 개 가지고 많으면 쳐다보기만 다 없어지겠네.
असलियत में पांच जौ की रोटियां तो पांच हजार लोगों के लिए तो देखते ही गायब हो जाएंगी।
사람은 그 5천 명을 먹였는데 이 많은 얼마나 되겠어요? 예수님의 능력을 믿어서 당신 할 수 있다. 그렇게 믿어요.
लेकिन ये यीशु के सामने क्यों लेके आया? यीशु के ताकत पर विश्वास करके कि यीशु आप ये काम कर सकते हो।
그래서 여러분 우리는 성경 요한복음 6장에 우리에게 얘기하는 거.
तो बाइबल में यूहन्ना का छह अध्याय में बताता है,
예수님이 <clears throat> 보리떡 다섯 개와 물고기 두 마리 오천 명 그걸 얘기하는 게 아니고
यीशु ने पांच जौ की रोटी और दो मछलियों से पांच हजार को खिलाया, ये नहीं बता रहा है हमें।
안드레는 그걸 연결시켜 자기 것으로 삼았고
अब आंद्रियास ने उसे अपने आप से जोड़कर अपना माना उसे,
빌립은 그냥 이론만 가지고서 예수님의 능력을 자기가 그걸 받아들이지
लेकिन फिलिपुस के पास बस सिद्धांत था, यीशु के सामर्थ्य को वो पा नहीं सका।
않았습니다.
सही है,
그래서 주님은 이야기하기를 여러분 어떤 죄를 지었든지 간에
इसलिए प्रभु कहता है तो चाहे आपने कोई भी पाप क्यों ना किया हो,
죄가 수없이 많아도
आपके बहुत सारे पाप क्यों ना हो,
죄를 십자가에 못 가면 예수의 피와 연결하면 십자가와 연결하면
आपके, आपके पापों के लिए क्रूस पर मारे गए यीशु के लहू के साथ आप अगर जोड़ोगे
나의 징계 맞습니다.
तो मेरे पाप धोए गए हैं, यही बात सही है।
아멘 한번 해보십시오.
एक बार आमीन कहिए,
예, 아멘.
आमीन, हाँ आमीन कहिए, आमीन।
예, 아멘. 저. 예.
हाँ,
우리는 그걸 믿습니다.
हम इस पर विश्वास करते हैं।
예수님이 제가 종종 그렇게 합니다.
मैं अक्सर ये बात देखता हूं, बहुत सारे बीमारों से मैं मिलता हूं।
많은 병든 사람 만납니다. 예수님이 살아 계실 때 병든 자 보고 다 고쳐주셨으니까.
यीशु जब जीवित था उसने सारे बीमारों को चंगा किया ना।
지금 당신도 예수님과 마음이 연결되면
अगर आपका मन भी अभी यीशु से जुड़ेगा
38년 된 병자 고친 예수.
तो जो यीशु जिसने अड़तीस साल से बीमार पड़े व्यक्ति को चंगा किया, वो मेरी बीमारी भी चंगा करेगा। आमीन, मैं विश्वास करता हूं।
연결시키려면
इसे अगर हम जोड़ देते हैं तो, तो आप चंगे हो जाते हैं।
다 죽어도 그래서 살았어.
छह योहान पूरा मर रहा था, ऐसा जिंदा बच सका।
가망이 없다고 했어요.
डॉक्टर ने कहा अभी कोई आशा नहीं है इसके लिए, दो घंटे में मर जाएगा।
죽는다고. 근데 예수님은 얼마든지 일할 수 있어요.
लेकिन यीशु उसके लिए काम कर सकता था।
저는 이러한 방법으로 굉장히 많은 사람이 죽을 사람이 살아나는 걸.
इस तरीके से बहुत सारे ऐसे मर-, मृत्यु तक पहुंचे हुए लोग जिंदा बचते हुए मैंने देखे।
다만 여러분하고 예수님 연결 안 하고 이론만 알고 있어요.
लेकिन अ-, अगर आप यीशु से नहीं जुड़कर बस सिद्धांतों को जानते रहोगे,
우리가, 우리는 빌립처럼 머리로 예수님이 하는 거 보긴 해도 내가 연결 안 시키는데
हम फिलिपुस के समान दिमाग में जानते हैं लेकिन जोड़ते नहीं हैं।
보면서
लेकिन आंद्रेस ने यीशु को काम करते देखा, उसने देखा कि जिसने पानी से दाखरस बनाया,
포도주를 만드시는 분 얼마든지 이 보리떡 타고 오천 먹이고 남겠다.
वो ये पांच जौ की रोटियों से द-, द-, पांच हजार लोगों को खिलाकर भी बचा रहेगा। यीशु के लिए संभव है।
예, 사도 바울의 죄를 사하신 예수님,
जिस यीशु ने स-, पौलुस के पाप को धोए, जिस यीशु ने पास्टर सुपार्क के पाप धोए, उसने मेरे पाप भी धोए हैं।
목사의 죄를 사하신 예수님, 또 사하셨네. 예수를 믿는 것입니다.
ये यीशु पर विश्वास करना है।
그러나 여러분 어떤 분은 예수님 앞에 기도하면 죄인입니다.
लेकिन कुछ लोग आप में से पाप प्रार्थना करते हो, क्या कहते हैं, यीशु मैं पापी हूं।
말입니까?
इसका मतलब क्या है?
여러분 십자가 실패했다는 얘기.
मतलब क्रूस नाकामयाब हो गया,
죄를 사하려고 십자가에 못 박혀 죽었지만
हमारे पापों से हमें छुड़ाने के लिए वो क्रूस पर मरा, तो उसने हमारे पापों को नहीं धोया है, वो नाकामयाब हुआ।
못 사했다는 건 실패. 6장은 뭘 가르치냐?
तो यूहन्ना का छह अध्याय में क्या सिखाता है?
뭐든지 어떤 문제 앞에 예수님과 연, 마음에서 연결된 사람하고
तो चाहे कोई भी क्यों ना हो, अगर मन से यीशु के साथ वो जुड़ता है,
연결되지 않는 사람의 차이를 가르쳐 주는 것입니다.
जो जुड़ता है और जो नहीं जुड़ता उनका फर्क समझाया गया है।
5천 명을 먹게 할 그 문제뿐 아니라 우리 인생에 살다 여러 가지 어려운 일이 있는
पांच हजार लोगों को खिलाने की समस्या नहीं, बल्कि हमारे जीवन में बहुत सारी समस्या होती है।
어려운 일이 있을 때마다 예수와 또 연결을 시키면
अगर ऐसी मुश्किलें आपके पास होती है और उससे आप यीशु से जुड़ते हो तो, तो बहुत ही अद्भुत काम उभरते हैं।
놀라운 역사가 일어납니다. 예수님이 일을 합니다.
यीशु मसीह काम करता है।
마음으로 연결하고 믿으십시오.
मन से जोड़कर आप विश्वास कीजिए।
우리 죄가 예수 죄를 위해 제 값을 다 지불했어요.
हमारे पापों के लिए यीशु मसीह ने सारी कीमत चुकाई है।
못 박혀 죽 우리 죄를 영원히 사했어요.
क्रूस पर मरकर उसने हमारे पापों का अनंत काल के लिए धोया है, सारे पापों को।
아멘.
आमीन।
여러분 법정에는 법정 최고형이라는 게 있습니다.
कोर्ट में कोर्ट की सबसे बड़ी सजा होती है।
법정 최고형은 뭐냐면
कोर्ट में सबसे बड़ी सजा क्या होती है?
사형입니다.
मृत्युदंड।
맞습니까?
सही है ना?
사형 다음 법정 그보다 더 큰 형은 없어요.
मृत्युदंड देने के बाद में कोर्ट और बड़ी सजा नहीं दे सकता।
아멘.
मृत्युदंड अगर आप देते हो तो सारे पाप धोए जाते हैं।
모든 죄가 사해집니다. 한 사람을 죽인 사람도
एक व्यक्ति को मारा हुआ व्यक्ति भी उसके लिए मृत्युदंड देकर सब खत्म होता है।
사형 다음은 끝이고 사람 죽인 죄도 끝이고 한 사람을 죽여도
दस लोगों को मारे हुआ व्यक्ति भी उसके लिए मृत्युदंड ही आखिर होता है। हाँ, दस हजारों को मारा हुआ भी मृत्युदंड के अलावा दूसरा दंड नहीं है।
바로 다른 법이 없어요. 다 끝나.
मृत्युदंड में ही सब खत्म होता है।
한 사람 죄를 위해 죽던 세상 사람 위해 죄를 죽던
एक व्यक्ति के पापों के लिए मरे या जगत के लोगों के पापों के लिए मरे, एक बार के मृत्यु के द्वारा सारे पापों को सुलझाया गया है, वो खत्म किए गए हैं।
죽으심으로 다 해결이 끝나버린 것입니다. 여러분 이 사실을 믿으시는 것입니다.
इस असलियत पर आप विश्वास कीजिए
그러면 여, 여러분 예수 십자가하고 여러분 마음하고 연결되면
तो आपका मन और यीशु का क्रूस जब जुड़ेगा, मैंने पाप किया लेकिन यीशु मसीह मेरे जगह पर क्रूस पर मरा और मेरे पाप सुलझाए गए, इसलिए मैं शुद्ध हूं, धर्मी हूं।
죄를 지었고 십자가 대신 죽었고 나는 깨끗하다, 의롭다 이렇게 믿는 게 참된 믿음입니다.
ऐसे विश्वास करना ही सच्चा विश्वास है।
오늘 많은 분들은 교회를 다니면서 죄인이라 그럽니다.
आज बहुत सारे लोग चर्च जाते हैं लेकिन अपने आप को पापी कहते हैं।
주님이 가장 가슴 아파합니다.
प्रभु को बहुत दर्द होता है, हमारे लहू के, हमारे पापों के लिए लहू बहाया उसने, और अगर हम पापी कहते हैं
우리 피 흘려 죽으셨. 주님 십자가 실패했다는 이야기밖에 안
तो यही कह रहे हैं कि प्रभु आपका क्रूस नाकामयाब हुआ।
모욕하는 것입니다.
प्रभु का अपमान करना है, प्रभु को तुच्छ मानना है, प्रभु व्यर्थ में मरा ऐसा कहना है, लेकिन ऐसा नहीं है।
무시하는, 헛죽었다고 하는 그렇지 않습니다. 주님 우리 죄를 사하셨습니다.
प्रभु ने हमारे पापों को धोया।
믿습니까?
क्या आप विश्वास करते हो?
이제 여러분도 의인 됐습니까?
तो क्या अभी आप भी पा-, धर्मी बने हो?
지금만 손들에게 표시 한번 해주세요.
जो लोग धर्मी बने अपना हाथ ऊपर उठाकर दिखाइए। हाँ हाँ, आप धर्मी बने हैं ना, ऐसा विश्वास कीजिए।
그렇게 되셨죠? 이렇게 믿으십시오. 믿지 말고 예수님 여러분과 항상 함께 계신다고
बस इतना ही विश्वास मत कीजिए, बल्कि यीशु हमेशा आपके संग है, ऐसा विश्वास कीजिए।
어떤 문제가 생기든지 예수님과 연결해서 예수님이 해결하도록 맡기 아름답게 이루시고 역사하실 줄
चाहे आपकी कोई भी समस्या क्यों ना हो, उसे यीशु के साथ जोड़िए और उसे यीशु को सुलझाने के लिए यीशु पर सौंपिए और वो सुंदर रीति से उसे पूरा करेगा, ऐसा मैं विश्वास करता हूँ। धन्यवाद।
기도하겠습니다.
आइए हम प्रार्थना करते हैं।
거룩하신 하나님 아버지 앞에 감사합니다.
पवित्र परमेश्वर पिता, आपको धन्यवाद देते हैं।
사탄은 우리를 속여서 십자가에 못 박힌 예수 우리 죄를 사하셨는데
शैतान हमें धोखा देता है और क्रूस पर यीशु मसीह ने हमारे पापों को धोया, फिर भी अपने आप को पापी कहने लगाता है और पापों से छूटने नहीं देता।
하고 그래서 벗어나지 못하게 합니다. 이번 캠프를 통해서 예수 피로 죄 사함 받고
इस बार के इस रिट्रीट के दौरान सभी लोग यीशु के लहू से पापों क्षमा पाने दीजिए और ऐसे कोई भी मत रहने दीजिए जिनके मन में पाप हो, ऐसे आप कीजिए।
하나도 없도록 내 생각을 믿지 말고 말씀을
अपने विश्वास, अपने सोच पर विश्वास मत करने दीजिए, बल्कि प्रभु के वचन पर विश्वास करने दीजिए।
밟고 복된 삶을 살게
पाप से छुटकारा पाकर प्रकाशित जीवन जीने दीजिए। धन्यवाद।
주님 이름으로 기도합니다.
यीशु के नाम से हमने प्रार्थना की, आमीन।
여러분 감사합니다.
सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।